So welcome back guys again हमारे YouTube channel पे। तो आज हम लाए हैं unit number two M C S two one one design and analysis of algorithm. तो हम इस चैप्टर की फर्स्ट यूनिट जो है ख़त्म कर चुके हैं, मतलब इस सब्जेक्ट की, और अब हमारी जो स्टार्ट होने वाली है सेकंड यूनिट स्टार्ट हो रही है जिसका नाम है ASYMPTOTIC BOUNDS. ठीक है, तो इस चैप्टर में अगर आप देखो, ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखना, क्योंकि इस चैप्टर से ही आपको पता चलेगा कि इक्वेशंस कैसे बनती हैं, किस चीज का मतलब क्या होता है, ये सारी चीज आप इसी चैप्टर में पढ़ेंगे। ठीक है, तो एल्गोरिथम की अगर मैं आपको डायरेक्टली कॉम्प्लेक्सिटी पढ़ा दूंगा तो आपको समझ ही नहीं आएगी, क्योंकि इसमें बहुत सारे सिंबल्स ऐसे आपको पता ही नहीं उनका मतलब क्या है। तो इस वाले चैप्टर में हम बेसिकली क्या करेंगे, ASYMPTOTIC BOUNDS में हम ये पढ़ेंगे कि उन सिंबल्स का एक्चुअल मीनिंग है क्या। ठीक है, तो हम एल्गोरिथम पूरा बनाते टाइम किन किन चीजों का ध्यान रखा जाता है, कौन कौन से सिंबल यूज होते हैं, उन सिंबल्स का मीनिंग क्या होता है, उनका सेंस क्या होता है, सारी आपको इस चैप्टर में हम कवर करेंगे। ठीक है, तो हमारी फर्स्ट वीडियो आ गई है और हमारी जो आ, बाकी पहली जो यूनिट थी साइबर सिक्योरिटी वाली, वो भी हमने कंप्लीट कर दी है। साइबर सिक्योरिटी की सारी यूनिट हमारी कंप्लीट हो गई। अगर आपने नहीं देखा है तो आप वहां जाके साइबर सिक्योरिटी वाली यूनिट देखिए, और हमारे चैनल पे आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, और इसकी भी एक प्लेलिस्ट है, इसका जो फर्स्ट पार्ट है वो देखिए, उसके बाद सेकंड पार्ट में मूव करिए। ठीक है, तो हम शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट करे ASYMPTOTIC BOUNDS. तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं Introduction. ठीक है, in the last lesson we talk about algorithm and their basic properties. हमने लास्ट में पढ़ा था एल्गोरिथम के बारे में और उनकी बेसिक प्रॉपर्टीज के बारे में भी हमने पढ़ा था। ठीक है, we covered deterministic and stochastic algorithm. याद है डिटर्मिनिस्टिक स्टोकास्टिक हमने पढ़ा था। डिटर्मिनिस्टिक मतलब जिसका फ्यूचर में हम प्रेडिक्शंस कर सकते हैं उन एल्गोरिथम्स की, और जो स्टोकास्टिक होती है उनके हम प्रेडिक्शन नहीं कर सकते। जैसे मैंने एग्जांपल बताया था डिटर्मिनिस्टिक, आपको पता है कि ये क्वेश्चन जो सॉल्व होगी तो उसका आंसर क्या आएगा। सपोज मैंने एक प्रोग्राम बनाया, एक एल्गोरिथम बनाई जो किसी भी नंबर का स्क्वायर निकालती है, है ना। तो आपने क्या करा, मान लो मुझे इसमें टू डाला तो आपको आउटपुट पता है स्क्वायर निकालने पे फोर आएगा। ठीक है, नाइन डाला तो कितना आएगा, एटी वन आएगा, नाइन का स्क्वायर एटी वन। तो ये आपका क्या है, डिटर्मिनिस्टिक, मतलब आप उसको डिटरमाइन कर सकते हो, उसको चेक कर सकते हो बिना एग्जीक्यूट करे, मतलब आप उसकी प्रेडिक्शन कर सकते हो। बट <coughs> सॉरी स्टोकास्टिक एल्गोरिथम कौन सी होती है जिसके हम प्रेडिक्शन नहीं कर सकते। जैसे मैंने आपको एग्जांपल बताया था, <clears throat> मान लो मैं कॉइन टॉस करता हूँ, हमें पता ही नहीं हेड आएगा टेल आएगा। अगर मैंने कार्ड की डेक शफल करी, शफल करके एक कार्ड निकाला तो हमें पता नहीं है कि क्या आएगा आउटपुट। ठीक है, मतलब रैंडम कार्ड एक पिक करा। तो ये हमारा कुछ हमने पढ़ा था लास्ट चैप्टर में। ठीक है, now let's dive into computing complexity of different algorithms, mathematical function, notation, mathematical induction and asymptotic function in this unit. मतलब इस पूरी यूनिट में हम ये सारी चीजें पढ़ेंगे। ठीक है, एल्गोरिथम को कैसे कॉम्प्लेक्सिटी चेक करते हैं, मैथमेटिकल Function कैसे बनाते हैं, नोटेशंस क्या होती हैं, ठीक है, ये सारी चीजें, इंडिकेशन, मैथमेटिकल इंडक्शन, ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे, ठीक है। अब पढ़ते हैं algorithm complexity is crucial in computer science. If we understand the complexity of different algorithm, we can answer question like how long will it program run on a given input, how much memory will it need, and is it uh, uh, is the problem solvable, ठीक है। देखो, हम जब कोई भी एल्गोरिथम बनाते हैं तो एल्गोरिथम बनाने के बाद हमारे दिमाग में कुछ क्वेश्चंस आते हैं कि कौन सी एल्गोरिथम जो है वो कितने टाइम में हमें आउटपुट देगी, ठीक है। सपोज दो मैंने आपको एग्जांपल बताया था लास्ट वीडियो में, दो मैंने प्रोग्राम बनाए थे फैक्टोरियल के, है ना, उनमें से एक का टाइम कम लग रहा था और एक में टाइम ज्यादा लग रहा था, ठीक है। तो इसमें आप कॉम्प्लेक्सिटी वाले चैप्टर में आप ये पढ़ के, मतलब ASYMPTOTIC BOUNDS में आप ये पढ़ के बता सकते हो कि किस एल्गोरिथम में कितना टाइम लगेगा, पहली चीज। दूसरा, कितनी वो मेमोरी कंज्यूम करेगा, ठीक है, मतलब उसमें वेरिएबल्स कितने बनेंगे, ये सारी चीजें आप ये पढ़ने के बाद बता सकते हो। Is the problem solvable, मतलब प्रॉब्लम क्या सॉल्वेबल है या नहीं, ये भी आप इसमें बता सकते हो, ठीक है। These criteria help compare different algorithm, मतलब इन्हीं क्राइटेरिया के बेस हम एल्गोरिथम्स को कंपेयर करते हैं। Programmers will use algorithm complexity to enhance code quality with relevant data structure, asymptotic notation, mathematical symbol, estimating time और space complexity are commonly used to mean code efficiency. देखो, मैं एक डेवलपर हूं और मैंने कोई कोड लिखा, आप भी एक डेवलपर हो, आप भी कोई कोड लिखोगे। अब दोनों के कोड में जो डिफरेंस है वो कैसे निकलेगा? तो डिफरेंस निकालने के लिए हमने कुछ पैरामीटर्स बनाए हैं, कुछ कॉम्प्लेक्सिटी के पैरामीटर्स बनाए हैं, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी, मतलब किसको एग्जीक्यूट होने में सबसे कम टाइम लग रहा है, मतलब कौन सा सबसे फास्ट एग्जीक्यूट हो रहा है, ठीक है, और किसकी स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी सबसे कम है, मतलब सबसे कम स्पेस कौन सा यूज कर रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीजें मैटर होती है जब भी हम किसी प्रोग्राम को कंपेयर करते हैं। तो हमारे पास पहले कोई मेथड नहीं था कि हम कोड को कंपेयर कैसे करें, बट अब हमारे पास एक मेथड है कि हम उससे कंपेयर कर सकते हैं कि उसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या है, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी क्या है, इन सभी से हम एफिशिएंसी निकाल सकते हैं एल्गोरिथम की, ठीक है। For example, if a function sort a list using bubble sort, ठीक है, एक Function है वो क्या कर रहा है, एक लिस्ट को सॉर्ट कर रहा है, किससे, बबल सॉर्ट से, ठीक है। The best case running time might be linear O N, ठीक है, मतलब nth time में वो सॉर्ट हो जाए, <coughs> sorry. While the worst case could be quadratic, मतलब O n square, big O n square, ठीक है, ये worst case है, ठीक है। So there uh, we say the bubble sort take time T n time where T n equal to O n square, ठीक है। देखो ये लाइन पढ़ रहे हैं हम यहाँ पर, ठीक है, O n square. मैं इसको थोड़ा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको थोड़ा अच्छे से दिखे, ठीक है। इसके बाद asymptotic behaviour shows how a function grow as input n become very large, ठीक है। मतलब हम मैक्स टू मैक्स नंबर लेने की कोशिश करते हैं। सपोज एक एल्गोरिदम है, उस एल्गोरिदम में हम क्या निकालते हैं, हम फाइंड करते हैं, सपोज हम फाइंड करते हैं, uh, मान लो एक लिस्ट है, एरे है, उसके अंदर हमारे पास बहुत सारे नंबर है और हमें उसमें से फाइव फाइंड करना है, ठीक है। अब सबसे बेस्ट केस होगा कि पहली पोजीशन के फाइव मिल जाए और हम निकाल के दे दें, ठीक है। सबसे वर्स्ट केस होगा सबसे एंड वाले पे फाइव मिल जाए और हम उसको निकाल के दे दें। तो हम जब एल्गोरिदम को कंपैरिजन करते हैं तो हम ये बताते हैं कि वर्स्ट केस क्या है, मतलब हम तो ये लेंगे कि सबसे खराब से खराब वो कितना चल सकती है, मतलब मैक्स टू मैक्स कितना टाइम ले सकती है, ठीक है। तो हम उस पर फोकस रखते हैं। We are interested in programs और algorithms performance on large input not small ones. मतलब हम लार्ज इनपुट पे मैटर करते हैं, मेजर करते हैं, ना कि स्मॉल इनपुट्स पे, ठीक है। A lower bound, upper bound and average bound give us an idea of efficiency of an algorithm. Mathematical induction help convert a problem into mathematical expression, solving it to find the algorithm's time complexity. समझ गए? टाइम कॉम्प्लेक्सिटी फाइंड करने के लिए हम क्या निकालते हैं, lower bound, upper bound, average bound, ये सारी चीजें इसमें कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। इसके बाद हम क्या करते हैं, to rank algorithm we use asymptotic notation like big O, big omega and big theta, ठीक है। A linear algorithm example fn equal to d into n plus k, यहाँ पर d और k क्या है, d और k कोई भी पॉजिटिव वैल्यू है, ठीक है, कोई भी integer positive, is always asymptotically better than quadratic one fn c into n square plus q। मतलब इस वाले एल्गोरिथम में, मतलब इस वाले में ये जो हमारा Function है, इनको कंपेयर करते हैं। चलो छोटा सा मैं एग्जांपल को कंपेयर कर दूं। ये आपका एक एग्जांपल है, ठीक है, और ये आपका है दूसरा एग्जांपल, ठीक है। दोनों क्या Function है, लेकिन यहाँ पर देखो n की पावर क्या है, वन है, और यहाँ पर n की पावर क्या है, टू है। मतलब जिसकी जितनी कम पावर होगी, ठीक है, अगर n नहीं होता ना इसमें तो ये और बेटर होता, समझ गए। n की जितनी कम पावर है उतना वो बेटर है, ठीक है, और n की जितनी ज्यादा पावर है उतना ही वो स्लो है, समझ गए। तो यहां पर हम क्या चेक करते हैं कि कौन सी फास्ट चलेगी जिसमें n की पावर सबसे कम होगी। नहीं n मतलब n की पावर क्या है, जीरो, और किसी की पावर जीरो होती है तो आंसर क्या आता है, वन आता है, ठीक है। और n square, n square मतलब n की पावर टू है, और इस वाली इक्वेशन में n की पावर क्या है, कुछ नहीं तो वन है, ठीक है। तो इस कंडीशन में ये वाली इक्वेशन फास्ट होगी, सेकंड वाली आपकी स्लो होगी, ठीक है।
इसके बाद हम पढ़ते हैं Objectives कि ये यूनिट पढ़ने के बाद आप क्या क्या कर सकते हैं। After studying this unit you will be able to learn some well known mathematical function and notation. ठीक है, आप मैथमेटिकल Function नोटेशंस के बारे में पढ़ लेंगे, Principle of Mathematical Induction, ठीक है, इसके बारे में आप पढ़ लेंगे, ASYMPTOTIC BOUNDS इसके बारे में पढ़ लेंगे, इसके बाद worst case, best case and average case complexity पढ़ेंगे, इसके बाद comparative analysis of different type of algorithms, ठीक है, तो हम एनालिसिस भी उसका पढ़ेंगे। ठीक है, अब पढ़ते हैं some useful mathematical function and notations. अब ध्यान से सुनना, यहां से आपकी जो कार्रवाई है वो स्टार्ट होती है। मैं यहाँ पर साइड में कैनवस भी ओपन कर लेता हूँ ताकि आपको मैं इजीली बता सकूं और कंपेयर करवा सके, हम उनके थ्रू सॉल्व कर सके। ठीक है, सबसे पहले अब आपको कुछ चीजें बता रहा हूं, आप बेशक कॉपी पेन ले लो और ये चीजें नोट करते जाना, इन चीजों की मतलब आपके आगे आने वाले क्वेश्चंस में बहुत यूज होगा। सबसे पहले functions and notation, just just to put the subject matter in proper context, we recall the following notations as defined. Unless mentioned otherwise, we use the letter N, I and R in the following sense. अब देखो, जब तक आपको स्पेसिफाई ना करा जाए किसी भी क्वेश्चन में, किसी भी Function में, तब तक n का मतलब होता है सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स। ठीक है, set of natural number. Natural number क्या होते हैं? वन से स्टार्ट होते हैं नंबर्स, मतलब सीरीज ऑफ नंबर जो वन से स्टार्ट होते हैं और कहां तक चलते हैं? एन तक। ठीक है, one two three four five six seven चलते जाते हैं कहां तक? एन तक। ठीक है, इसके बाद मैं आपको सेकंड बता देता हूं, I denote करता है सेट ऑफ इंटीजर्स। इंटीजर्स पता है ना क्या होता है? इंटीजर्स होते हैं, नंबर लाइन सोच लो, जब भी इंटीजर्स आ जाए तो एक नंबर लाइन सोच लो, जैसे बीच में जीरो होता है, यहाँ पर नेगेटिव नंबर होता है minus one, minus two, minus three, minus four, और इधर होता है positive number one two three four. ठीक है, सारे एन तक, और यहाँ पर माइनस एन तक नंबर्स होते हैं। ठीक है, तो वो आपके इंटीजर्स होते हैं। ठीक है, आर मतलब रियल नंबर्स। रियल नंबर बताया ना, ऑल नंबर्स are real, सारे नंबर रियल होते हैं, बस कुछ नंबर्स को छोड़ के जो कुछ स्पेसिफिक नंबर होते हैं। ठीक है, वो मैं आपको बताऊंगा, बट सारे नंबर, मैक्सिमम नंबर सारे क्या होते हैं? रियल नंबर्स होते हैं। ठीक है, आर डिनोट किसको करता है? सेट ऑफ रियल नंबर्स को। ठीक है, अब नोटेशंस क्या कहते हैं? If a one, a two and a n are n real variables and numbers then, मतलब जो ए वन ए टू कोई भी सीरीज है तो सारे क्या हैं? सारे के सारे आपके रियल नंबर्स हैं। देखो रियल नंबर, ये भी रियल नंबर है, क्योंकि नेचुरल नंबर क्या है, देखो आप ऐसे समझ सकते हो कि ये सारे आपके रियल नंबर हैं। ठीक है, इसमें मैं आर लिख देता हूं ताकि आपको समझ आ जाए, ये आपके क्या है? रियल नंबर। ठीक है, और रियल नंबर के अंदर सारे नंबर्स आते हैं, है ना।
देखो ये n है, ठीक है। वैसे रियल के अंदर दो नंबर आते हैं, रियल तो सारे नंबर हो गए, ऑल नंबर्स are real, उसके अंदर दो नंबर आते हैं रैशनल और इररैशनल, लेकिन मैं आपको जस्ट बता रहा हूँ कि रैशनल में ही आते हैं वैसे ये एन वगैरह। तो एन हो गया आपके नेचुरल नंबर का सेट, ठीक है, और इंटीजर को हम बोलेंगे आई, तो इंटीजर हो गया आपका ये बड़ा सेट, क्योंकि इंटीजर में नेगेटिव नंबर्स भी आते हैं और पॉजिटिव नंबर्स भी आते हैं, तो इसलिए हम क्या बोलेंगे, इंटीजर को आई बोलेंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपके रियल नंबर, रियल नंबर मतलब ऑल नंबर, सारे नंबर रियल होते हैं, ठीक है, कोई भी नंबर नहीं है ऐसा जो रियल नहीं होता। इसके बाद आई आपका इंटीजर का सेट हो गया और उसके अंदर नेचुरल नंबर जो पॉजिटिव पॉजिटिव वाले हो गए वन से लेके एन तक, ये सारे आपके नेचुरल नंबर्स हो गए, ठीक है। तो ये सारी चीजें ध्यान रखना, तो मैं इधर लिख देता हूं ताकि आपको थोड़ा सा ध्यान रहे, ठीक है। एन क्या होता है, सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स, ठीक है। आई क्या होता है, सेट ऑफ इंटीजर्स, ठीक है, और आर क्या होता है, set of real numbers. Okay, समझ गए ये सारी चीज। अब आगे पढ़ते हैं समेशन एंड प्रोडक्ट। समेशन तो पता ही है आपको, समेशन मतलब सिग्मा। जब भी आपको कुछ ऐसा वर्ड देखे, देखो ये सिंबल जो है इसे बोलते हैं सिग्मा, ठीक है। इधर लिख देता हूँ ये सारी चीजें ताकि आपको नोट्स के तौर पे याद रहे, ठीक है। सिग्मा मतलब क्या होता है, समेशन, ठीक है, मतलब किसी भी चीज का सम, किसी भी सीरीज का सम, ठीक है। तो यहां पर हम पढ़ते हैं सिग्मा एंड प्रोडक्ट के बारे में। तो summation and product in a nutshell, summation क्या होता है, सिंबल सिग्मा से हम इसको डोनेट करते हैं। अर्थमेटिकली क्या बोलते हैं, sigma i from one to n, ठीक है। अगर मैं कहीं पर लिखूं सिग्मा आई, सिग्मा आई, ठीक है, इसका मतलब होता है one plus two plus three plus four plus dot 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 plus n, ठीक है। मतलब नेचुरल नंबर के सम को हम सिग्मा आई से डिनोट करते हैं, चाहे सिग्मा एन भी बोल सकते हो आप इसको। सिग्मा एन मतलब एन नेचुरल नंबर्स का, सॉरी इसको आई कर दो, ठीक है, एन नेचुरल नंबर्स का सम, ठीक है। ऐसे ही अगर आपको स्क्वायर का निकालना है, मैं अगर ऐसा लिखता हूं सिग्मा स्क्वायर, ठीक है, सिग्मा स्क्वायर मतलब आई की पावर टू, देखो पावर को ना मैं ऐसे कैप से डिनोट कर देता हूँ, ठीक है। आई स्क्वायर का सम क्या होगा, आई स्क्वायर का सम क्या होगा, वन स्क्वायर, वन की पावर टू, ठीक है, प्लस टू स्क्वायर, टू की पावर two plus three square three की power two plus dot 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 plus i की पावर टू, ठीक है। देखो यहाँ पर मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है इक्वेशंस को लिखने में, ठीक है, क्योंकि ये जो नोटपैड है, ये जो एडिटर है, वो एडिटर सपोर्ट नहीं कर पाता कई बार कुछ स्पेशल कैरेक्टर्स को, तो वो थोड़ी सी हमें प्रॉब्लम देता है, ठीक है। तो <clears throat> ध्यान रखना, ठीक है, वो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अब ये ध्यान रखना कि समेशन का मतलब होता है सम, और अगर सिग्मा आई लिखा है तो ये क्या है, एन नेचुरल नंबर्स का सम है, ठीक है। सिग्मा आई स्क्वायर लिखा है, स्क्वायर नहीं कर दो, ठीक है, यहाँ से लास्ट में इसको चेंज कर दो, थोड़ा सा गड़बड़ ना हो जाए, को कंफ्यूजन ना हो जाए, ठीक है, ओके। अगर स्क्वायर वाले नंबर्स हैं तो आपका क्या होगा, एन स्क्वायर होगा, और क्यूब वाले नंबर्स हैं तो उनका एन क्यूब होगा। अब इन तीनों फॉर्मूलाज को आप यहाँ पर लिख लेना, याद कर लेना, देख लेना। इस चैप्टर के लिए मुझे क्या चाहिए मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर सिंपल सी चीज मुझे चाहिए कि आपको बेसिक मैथ आनी चाहिए। बेसिक मैथ मतलब वही बेसिक जमा घटा गुणा भाग प्लस जो प्रोडक्ट वगैरह जैसे हम कॉमन लेते हैं, डिवाइड करते हैं, थोड़े बहुत फॉर्मूलेज बेसिक आपको आने चाहिए। जो बेसिक मैथ होती है, आपने टेन ट्वेल्थ तक अगर मैथ पढ़ी होगी तो उतनी मैथ भी चलेगी, ठीक है। मैं आपको इतने अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा कि आपको कोई ज्यादा डीप गहराई में मैथ पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। क्योंकि आप बुक पढ़ने बैठोगे तो बुक में तो बहुत कुछ है, मतलब आप पढ़ोगे ना पूरी बुक तो आपके दिमाग हिल जाएगा और फिर ऊपर से जाएगा, फिर आप मुझे बोलोगे क्या है ये, ठीक है। तो मैं बुक में से नहीं पढ़ा रहा, मतलब बुक का ही कंटेंट है वैसे, लेकिन मैंने उसको मॉडिफाई करा अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। इसके बाद प्रोडक्ट, प्रोडक्ट का मतलब क्या है, मल्टीप्लीकेशन निकालना। जैसे अगर आपको प्रोडक्ट निकालना है one into two into three into four, कहां तक, एन तक, ठीक है। तो एक तरीके फैक्टोरियल समझ लो, फैक्टोरियल भी क्या होता है, फाइव का फैक्टोरियल क्या होता है, वन से लेके फाइव तक का मल्टीप्लीकेशन, ठीक है। ऐसी एन का फैक्टोरियल अगर आपको निकालना है तो उसको पाई के सिंबल से डिनोट करते हैं, पाई एन मतलब पाई आई। पाई आई का मतलब क्या होता है, यहां पर लिख देता हूं मैं, पाई आई का मतलब होता है one into two into three into four into five, ठीक है, इंटू सिक्स इंटू लगा दूं मैं इसमें, डॉट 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 और कहां तक, एन तक, ठीक है। तो ये हो गया आपका नेक्स्ट कंसेप्ट।
ओके, इसके बाद फंक्शंस, हम Function पढ़ते हैं, Function क्या होता है, ठीक है, ये याद रखना, ये काफी इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज हैं, आपको आगे काम आएंगे, ठीक है। अब पढ़ते हैं फंक्शंस के बारे में, ठीक है। फंक्शंस क्या होते हैं? Function denote as F is a rule that connects each element of set A to unique element in set B। अब देखो ध्यान से समझना, सेट तो पता ही है, सेट थ्योरी पढ़ी होगी, ठीक है। ये एक सेट है, ठीक है, और ये एक और सेट है, ठीक है। अब इन दोनों सेट में कुछ ना कुछ तो रिलेशन होगा, जैसे इसमें लिखा मान लो वन, ठीक है, टू, थ्री, फोर, फाइव, ठीक है। और इस वाले सेट में क्या लिखा है, सपोज इसमें लिखा है वन, फोर, नाइन, सिक्सटीन और ट्वेंटी फाइव, ठीक है। अब आप ध्यान से समझना, इस सेट में ना दोनों सेट में एक रिलेशन है। सपोज ये है आपका सेट ए, ठीक है, ये है आपका सेट ए और ये है आपका सेट बी, ओके। इन दोनों सेट में एक रिलेशन है। अब रिलेशन क्या है देखो, अब देखो वन की इमेज क्या बन रही है, वन बन रही है, ठीक है, क्लियर। और टू की इमेज क्या बन रही है, फोर बन रही है, ओके। और थ्री की इमेज क्या बन रही है, नाइन बन रही है। और फोर की इमेज क्या बन रही है, सिक्सटीन, ठीक है, फोर की इमेज क्या बन रही है, सिक्सटीन, और फाइव की इमेज बन रही है ट्वेंटी फाइव। तो अगर आप यहां पर ध्यान से देखोगे तो आपको यह पता चलेगा कि इन दोनों सेट में एक रिलेशन है। क्या रिलेशन है? सपोज इसका कोई भी एलिमेंट ले लो, सपोज इसका कोई भी एलिमेंट ले लिया हमने, एक Function बना दिया, ठीक है, और यहाँ पर Function मैं लिख देता हूँ, इन दोनों का Function भी लिख देता हूँ ताकि आपको समझ में आए। एफ ब्रैकेट में एक्स, ठीक है, equal to x to the power two. देखो मैंने एक Function बनाया जो इन दोनों के रिलेशन को रिप्रेजेंट करता है। सपोज हम यहाँ पर वन रख दें एक्स की जगह पे, ठीक है, एफ एक्स की में एक्स की जगह पे क्या रख दिया, वन, तो यहाँ पर वन का स्क्वायर क्या होगा, वन, ठीक है। सेम ऐसी मैंने यहाँ टू लिख दिया, सपोज मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर लिख देता हूँ। सपोज मैं यहाँ पर अगर टू लिखता हूँ तो टू की पावर टू क्या आ जाता है, हमारा आ जाता है फोर, ठीक है, और फोर क्या है, टू की इमेज है। सेम ऐसे ही अगर एफ थ्री है ठीक है, तो क्या होगा, थ्री की power two equal to three three जा नाइन, तो क्या आ जाता है आपका नाइन आ जाता है। सेम एज ऑन हमारा फोर के लिए भी है, फाइव के लिए भी है, ठीक है। तो इन दोनों के रिलेशन को क्या चीज, मतलब ऐसी क्या चीज है जो इन दोनों के रिलेशन को बता रही है, ये Function, ठीक है, ये Function बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो Function क्या होता है basically, function denotes as f। कैसे डिनोट करते हैं, एफ, और इसको लिखते कैसे हैं, देखो आप ऐसे लिख दो इस Function को, ज्यादा बढ़िया लगेगा आपको बुक की लैंग्वेज में, ठीक है। F colon A arrow B, ठीक है, इसे कैपिटल लिख लेते हैं और इसको एरो को बना लेते हैं कैपिटल बी, ठीक है। मतलब ए का बी से क्या रिलेशन है इस Function को एक थ्रू बताए, तो ये Function क्या हुआ, ये Function ये रहा, ठीक है। विद एग्जांपल, जैसे एक और Function इसमें दिया है f x equal to three, x की पावर थ्री, एक्स क्यूब, ठीक है। तो ये क्या है, दो फंक्शंस है, ठीक है। पहले में क्या है, x के लिए अगर वन रखेंगे तो दूसरे सेट में वैल्यू क्या बनेगी, वन, टू रखेंगे तो कितनी बनेगी, एट, क्योंकि टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, थ्री रखेंगे तो कितनी आएगी, ट्वेंटी सेवन, थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, मतलब उसका क्यूब निकलता जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया Function. अब देखो यहाँ पर आपको एक और चीज पता चलेगी, फ्लोर Function और सीलिंग Function, ठीक है। फ्लोर Function का मतलब क्या होता है, देखो आप ये समझ लो फ्लोर और सीलिंग से कि ये आपका घर है, क्या है आपका घर, ठीक है। घर में आपके क्या होता है, घर पे होती है छत, ठीक है, जिसे बोलते हैं हम सीलिंग, ठीक है। और घर पे होती है जमीन, उसे क्या बोलते हैं, फ्लोर, ठीक है। तो मतलब समझ लो यहां पर एक नंबर है, इसको मैं डिनोट कर देता हूं एक नंबर लाइन से, ठीक है, आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा कि फ्लोर और सीलिंग क्या होती है, ठीक है। ये नंबर लाइन है, ठीक है, ऊपर क्या हमारी सीलिंग, ठीक है, और नीचे क्या आपका फ्लोर, ठीक है। तो ये हो गया फ्लोर नीचे वाला, ठीक है, और ऊपर वाली क्या होगी आपकी सीलिंग, सीलिंग मतलब छत, ठीक है। अब फ्लोर और सीलिंग कैसे वर्क करता है, फ्लोर Function क्या होता है और सीलिंग Function क्या होता है। देखो फ्लोर में क्या होगा, आपको ये कुछ एरोज दिख रहे होंगे, एक्स को लिखने का तरीका है ये, ठीक है। मैं इधर एक टेक्स्ट ओपन करता हूँ और यहाँ पर इसको ऐसे लिख देता हूँ, ठीक है, ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो जाए, दिख जाए। मैंने क्या करा, इसको सिलेक्ट करा और इसका साइज जो है ना मैंने एक्स लार्ज कर दिया ताकि आपको पता चले। देखो यहाँ पर आप जब इसको थोड़ा और जूम करके देखोगे तो आपको दिखेगा कि ये जो है नीचे की साइड मुड़ा हुआ है, ठीक है, जैसे जमीन होती है ना फ्लोर, फ्लोर वाली साइड से ये मुड़ा हुआ है, तो इसे बोलते हैं फ्लोर Function. क्या बोलते हैं, फ्लोर Function. और इसको नीचे ले जाते हैं क्योंकि फ्लोर Function है, ठीक है, नीचे की साइड। और एक होता है आपका सीलिंग Function. सीलिंग Function दिखता है आपका कुछ ऐसा, जिसमें आपको ऊपर की साइड ये बॉक्सेस मुड़े हुए देखेंगे, ठीक है, ये ये हो गया आपका सीलिंग Function, ठीक है। अब फ्लोर और सीलिंग वर्क कैसे करता है, ध्यान से समझना। फ्लोर डिनोट एज, कैसे डिनोट करते हैं मैंने बता दिया, ऐसे डिनोट करते हैं। The floor function map a real number x to the greatest integer less than और इक्वल टू x, समझे, लेस देन और equal to x. Suppose x की वैल्यू, x की वैल्यू हमें इंटीजर बताना है, ठीक है, क्या बताना है, इंटीजर। मैंने बताया था इंटीजर जो होते हैं वो डेसिमल वाले नहीं होते। इंटीजर क्या होते हैं, नंबर लाइन मैंने बताया था, जिसमें बीच में जीरो होता है, ऊपर क्या होता है वन टू थ्री फोर, ठीक है, और नीचे क्या होता है माइनस के, ठीक है। अब <clears throat> मान लो इंटीजर और ये नंबर लाइन है हमारी, ठीक है, क्या ये नंबर लाइन है, मैं अब इसमें पेन ले लेता हूँ, फ्री पेन, ठीक है। ये आपके इधर कुछ मैपिंग कर देते हैं, कुछ मार्किंग कर देते हैं ताकि आपको अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। यहाँ भी मैंने कुछ मार्किंग कर दी, यहाँ भी मैंने मार्किंग कर दी, यहाँ भी कर दी, इधर भी कर दी, ठीक है, कुछ मार्किंग कर दी। अब हमारा पहला नंबर क्या है, थ्री पॉइंट फाइव, तो इधर लिख दिया थ्री पॉइंट पॉइंट फाइव, ठीक है। अब थ्री पॉइंट फाइव से greatest integer less than और इक्वल टू एक्स। अब देखो बताओ, एक्स से छोटा, एक्स से छोटा इंटीजर, इंटीजर मतलब कंप्लीट वैल्यू इंटीजर, ठीक है, कौन सा है, ठीक है। अब देखो मैं बोलूंगा थ्री पॉइंट फाइव से छोटा इंटीजर कौन सा है, तो थ्री पॉइंट फाइव से छोटा इंटीजर आपको दिखेगा सिर्फ थ्री, तो हम इसके नीचे जाएंगे थ्री, फ्लोर की तरफ जा रहे हैं, ठीक है, किस साइड जा रहे हैं, डाउनवर्ड, फ्लोर की तरफ, ठीक है, क्योंकि हम फ्लोर Function पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो थ्री पॉइंट फाइव से नीचे क्या होगा, थ्री पॉइंट फाइव से कम इंटीजर होगा थ्री होगा, उससे कम क्या होगा टू होगा, उससे कम क्या होगा वन होगा, उससे वन क्या कम क्या होगा जीरो, और ऊपर क्या होगा फोर, और ऊपर क्या होगा फाइव, नंबर लाइन है ना पूरी, है ना, सिक्स। इंटीजर्स पढ़ रहे हैं, इंटीजर, इंटीजर पॉइंट वाले नहीं होते। <clears throat> तो थ्री पॉइंट फाइव से फ्लोर की साइड कौन सा आएगा थ्री, तो इसका क्या होगा आपका थ्री होगा, क्लियर है ना। अब सेम इसी तरीके से अगर हम फोर फ्लोर की तरफ जाएं जीरो से नीचे, ठीक है, हमें ग्रेटेस्ट बताना है, ध्यान से समझना, क्या बताना है, ग्रेटेस्ट, ठीक है। अब मैं इसके थोड़े से और नीचे जाता हूं, ये रहा एक दो तीन, और इस लाइन को थोड़ा सा लंबा कर लेते हैं, ठीक है, चार पांच, ठीक है, ये हमने कर दिया, ओके। अब ध्यान से समझना, जीरो से नीचे क्या होगा माइनस वन, यहाँ क्या होगा माइनस टू, यहाँ क्या होगा माइनस थ्री, ठीक है, यहाँ क्या होगा माइनस फोर और यहाँ क्या होगा माइनस फाइव, ठीक है। अब देखो यहाँ पर क्या है, माइनस थ्री पॉइंट फाइव है, तो माइनस थ्री पॉइंट फाइव कहाँ होगा, देखो थ्री और फोर के ठीक बीच में होगा, यहाँ पर माइनस का three point five, three point five, ठीक है, और ऊपर जाएंगे तो क्या आएगा एट, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा एट होगा। अब ये कह रहा है एट का फ्लोर क्या होगा, देखो एट तो ऑलरेडी क्या है इंटीजर फॉर्म में है, तो इससे ग्रेटेस्ट और इक्वल, सॉरी लार्जेस्ट और इक्वल, मतलब जो उससे स्मॉल हो और या फिर इसके इक्वल हो, ठीक है। तो इससे स्मॉल के इक्वल क्या है, इसके इक्वल एट के इक्वल एट ही इंटीजर है ना, एट के इक्वल इंटीजर क्या है एट ही है, तो आपका ये हो गया इसकी फ्लोर वैल्यू, ठीक है। अब सीलिंग में ध्यान रखना, सीलिंग में हम जाते हैं ऊपर की तरफ, अगर ऊपर जा रहे हैं तो क्या है सीलिंग है, तो देखो सिंपल सा पता चल रहा है थ्री पॉइंट फाइव से ऊपर की तरफ जाओ तो थ्री पॉइंट फाइव से ऊपर अगला नंबर क्या है फोर है ना, तो थ्री पॉइंट फाइव का सीलिंग क्या हो गया फोर हो गया, ठीक है। और अगर आप नेगेटिव नंबर का फ्लोर Function निकालना चाहते हैं, सपोज नेगेटिव है माइनस थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है, तो देखो फ्लोर सिंपल सा क्या बोलता है, denote as the floor function maps a real number x to the greatest integer less than or equal to x। अब देखो ग्रेटेस्ट मतलब उससे बड़ा, ठीक है, लेस देन और इक्वल टू x, ठीक है। तो ग्रेटेस्ट इंटीजर का मतलब क्या होता है, ग्रेटेस्ट मतलब बड़े से बड़ा कितना इंटीजर ले लो, लेकिन उस नंबर से लेस देन मतलब छोटा होना चाहिए और इक्वल टू होना चाहिए, ठीक है। तो थ्री पॉइंट फाइव जो है, सपोज हमारा थ्री पॉइंट फाइव है, इससे लेस देन और इक्वल टू मतलब थ्री पॉइंट फाइव से छोटा क्या होगा, देखो माइनस थ्री पॉइंट फाइव से छोटा होगा माइनस फोर, है ना, माइनस फोर क्योंकि ज्यादा बड़ी नेगेटिव डिजिट है, ठीक है, माइनस फोर किससे होगा, माइनस थ्री पॉइंट फाइव से छोटा होगा, और ये क्या सबसे ग्रेटेस्ट इंटीजर है, क्योंकि माइनस फाइव लेंगे तो वो क्या होगा, वो इससे और छोटा होगा माइनस फोर से, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या हुआ माइनस फोर, तो माइनस थ्री पॉइंट फाइव का जो होगा वो होगा माइनस फोर फ्लोर, ठीक है, फ्लोर मैंने बताया था ना नीचे की साइड मतलब फ्लोर, ठीक है। इसके बाद अगर हम सीलिंग लेते हैं माइनस थ्री पॉइंट फाइव की, माइनस थ्री पॉइंट फाइव की सीलिंग क्या होगी, तो देखो सीलिंग का मैंने बताया था कि the least integer greater than और इक्वल टू एक्स, मतलब एक्स से बड़ा और इक्वल टू कौन सा इंटीजर है वो आपका क्या होता है सीलिंग होता है। तो माइनस थ्री पॉइंट फाइव का सीलिंग क्या होगा, देखो ये माइनस टू गलत है, इसका होना चाहिए मेरे हिसाब से माइनस थ्री, शायद बुक में भी गलत लिखा होगा, अगर आप बुक में देखोगे तो तो बुक में भी आपका गलत ही लिखा होगा, अगर यहाँ गलत है तो बुक में गलत होगा। कहाँ गया आपका, ये रहा Function, ये रहा सीलिंग Function. तो माइनस थ्री पॉइंट फाइव का माइनस गलत है, ठीक है, बुक में भी गलत है। तो इसका हो गया आपका सिंपल सा हमारा माइनस थ्री आपका इसका सीलिंग होगा, ठीक है। तो हमने फ्लोर और सीलिंग यहाँ पर समझ लिया है, फ्लोर और सीलिंग क्या होते हैं। तो अब यहाँ पर देखो क्या लिखा है, फॉर एनी रियल नंबर, कोई भी रियल नंबर हो जैसे x, ठीक है, तो उस x का देखो जो फ्लोर होगा वो x से कम होगा बट x minus one जो होगा उससे बड़ा होगा। ध्यान रखना, x minus one से बड़ा बट x से कम और इक्वल, ठीक है। इसके बाद जो उसका सीलिंग होगा वो x plus one से छोटा होगा, ठीक है, इसकी सीलिंग जो होगी x one x plus one से छोटा होगा बट x के इक्वल तक होगा, ठीक है, x और x के इक्वल तक। तो ये आपको समझ आ चुका है फ्लोर और सीलिंग। आगे पढ़ते हैं हम Logarithms. Logarithms <clears throat> basically क्या होता है, आपने लॉग फंक्शंस पढ़े होंगे लोगैरिथम के बारे में, लॉग क्या होता है, बहुत जगह लॉग देखा होगा लिखा हुआ, तो लॉग से बहुत डर लगता है बच्चों को, तो कोई डरने वाली बात नहीं है। लॉग बिल्कुल सिंपल लोगैरिथम Function है, इसको मैं एक्सप्लेन कर दूंगा कि है क्या और यूज किस लिए होता है, ठीक है। A logarithm is a, of a number x is the power to which another number a the base must be raised to the get x, ठीक है। मतलब किसी भी नंबर की कितनी पावर कर, करने पे x मिलेगा, ठीक है, मतलब हमें x gate होगा, वो हम लोगैरिथम के थ्रू करते हैं। जैसे देखो सिंपल लॉजिक समझो, ये क्या है, a की पावर n करने पे हमें क्या मिल रहा है, y। Suppose a कोई भी नंबर है, n मतलब उसकी कुछ भी पावर है, और वो इक्वल में हमें क्या मिल रहा है, y मिल रहा है, ठीक है। अब सपोज आपको लोगैरिथम अगर इसमें अप्लाई करना है तो लोगैरिथम आपको क्या कैलकुलेट करके देगा, वो आपको n निकाल के देगा, मतलब इसकी पावर निकाल के देगा, ये वाली पावर, ठीक है। कब निकाल के देगा, जब आप लोगैरिथम करोगे इसका y का, मतलब इसके आंसर का लोगैरिथम करोगे कि उसको बेस मान के, a को बेस मान के, मतलब इसी नंबर को बेस मान के, तो आपका ये होता है लोगैरिथम। अब लोगैरिथम के कुछ फॉर्मूलाज हैं, ये भी आपको चाहिए, तो हम अपने फॉर्मूलाज वाले सेक्शन में ऊपर जहां हमने यहाँ फॉर्मूलाज लिखे हैं, यहाँ पर हम लोगैरिथम लिख देते हैं, ठीक है, ये वाले फॉर्मूलाज भी लिख देते हैं, ओके। ये हमने कुछ इधर फॉर्मूलाज लिख दिए लोगैरिथम के।
तो ये हो गया हमारा लॉगरिथम के भी फॉर्मूलाज हो गए, ठीक है। जैसे log b into सी क्या होता है, log b plus log c, मतलब उनका बेस सेम है, यहाँ पर a base a है, यहाँ पर भी a base है आपके, ठीक है। सेम ऐसा log a b की पावर n क्या होता है, n log b के इक्वल होता है, n into log b, ठीक है। log a का a मतलब बेस भी a है और वैल्यू भी a है, तो दोनों का आंसर क्या आएगा, वन आएगा, ठीक है। तो ये कुछ चीजें फॉर्मूलाज हैं, ये आप याद कर लेना, इसको रट लेना, ये चीज आपके बहुत काम आएगी, ठीक है। अब अगला आता है मॉडुलर अर्थमेटिक या मोड Function. मोड Function सुना होगा आपने, अगर आप प्रोग्रामिंग बैकग्राउंड से हैं तो आपने मॉडुलस पढ़ा होगा जिसमें आता है परसेंट, ठीक है। जैसे मान लो अगर मैं लिखूं टेन मॉडुलस टू, ठीक है, अगर टेन को मैं टू से डिवाइड करूंगा तो क्या रिमाइंडर आएगा हमारा, जीरो आएगा, ठीक है। क्या आएगा रिमाइंडर, जीरो। रिमाइंडर मतलब सबसे लास्ट में क्या बचेगा रिमाइंड करने रिमाइंडर में, ठीक है। अगर मैं टेन को वही थ्री से डिवाइड करूं तो क्या रिमाइंडर बचेगा हमारा, वन रिमाइंडर बचेगा, समझ गए। तो ये होता है आपका मॉडुलस Function. अब ये रिमाइंडर बचा कैसे, देखो सिंपल सा लॉजिक है, ये रहा आपका टेन, ठीक है। टेन को अगर हम थ्री से डिवाइड करते हैं तो थ्री थ्री से कितना होता है, नाइन, और बचा कितना है यहाँ पर, सॉरी वन, क्या बचा इधर, वन बचा, तो वन आपका क्या है, रिमाइंडर है, ठीक है। तो लॉगरिथम हमें मॉडुलस हमें क्या देता है, मॉडल Function, ये हमें रिमाइंडर देता है, ठीक है, ये ध्यान रखना। मॉडल Function हमेशा क्या देता है, हमें रिमाइंडर देता है। इसके बाद आगे पढ़ते हैं मैथमेटिकल एक्सपेक्टेशंस। तो यहाँ पर मैथमेटिकल एक्सपेक्टेशन आपका एक क्वेश्चन आ जाएगा, what is mathematical expectation. तो वो कैसे कैलकुलेट करते हैं मैथमेटिकल एक्सपेक्टेशन, मैं आपको बता देता हूँ। एक्सपेक्टेशन का एक फॉर्मूला होता है छोटा सा, वो मैं आपको समझा देता हूँ कैसे होता है। सबसे पहले in the average case analysis of algorithm we use the concept of mathematical expectation. तो एवरेज केस एल्गोरिथम में हम क्या करते हैं, मैथमेटिकल एक्सपेक्टेशन का यूज करते हैं। देखो ये एग्जांपल है, suppose in two thousand five M C A student had the following marks distribution. कुछ मार्क्स है एमसीए के बच्चों के, जैसे जीरो से बीस परसेंट स्टूडेंट ऐसे थे जिनके आठ परसेंट मार्क्स आए। ध्यान से समझना, जीरो से बीस परसेंट बच्चों के कितने आए, सौ में से आठ परसेंट मार्क्स आए, ठीक है। ट्वेंटी टू फोर्टी परसेंट लोगों के कितने आए, twenty percent. Forty to sixty percent लोगों के कितने आए, fifty seven percent. Sixty to eighty percent लोगों के कितने आए, नाइन परसेंट, और एट्टी टू हंड्रेड परसेंट लोगों के कितने आए, सिक्स परसेंट। अब मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, सपोज मैंने एक स्टूडेंट को चूज करा, ठीक है, तो क्या प्रोबेबिलिटी है उसके कितने मार्क्स होंगे? रैंडमली किसी भी स्टूडेंट को मैंने चूज करा तो क्या प्रोबेबिलिटी है उसके रैंडम मार्क्स कितने होंगे, ठीक है। तो वो किसमें पता चलता है, वो हम निकालते हैं मैथमेटिकल एक्सपेक्टेशंस के थ्रू, ठीक है। एग्जाम्पल बताता हूं, जैसे मैंने इन सभी को पहले कॉपी कर लेता हूं और इधर एक टेक्स्ट में पेस्ट कर देता हूं, ठीक है, ताकि आपको क्लियर हो जाए।
सपोज ये है हमारा, इसको करते हैं हम स्मॉल, ठीक है। ये हमारा है टोटल जो हमें कैलकुलेट करना है, ठीक है। अब एक चीज ध्यान से देखना यहां पर, ठीक है, जीरो से बीस परसेंट के कितने हैं, आठ परसेंट नंबर है। तो अगर मैं जीरो और बीस का मिड पॉइंट निकालूं, देखो किसी भी इंटरवल का मिड पॉइंट कैसे निकालते हैं, ध्यान से सुनो। हमारे पास दो लिमिट होती है, एक होती है लोअर लिमिट, ये आपकी जो होती है लोअर लिमिट होती है, ठीक है, और ये वाली जो होती है आपकी वो होती है अपर लिमिट, ठीक है, ये सेकंड वाली, ठीक है, बीच में माइनस लगा जीरो और ट्वेंटी। तो आपको क्या करना है, इसका छोटा सा फॉर्मूला होता है मिडल टर्म निकालने का, lower limit plus upper limit और divided by two, divided by two, तो हमें क्या निकल जाएगा, उसकी मिड वैल्यू निकल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर लोअर लिमिट कितनी है, लोअर लिमिट है हमारी जीरो और अपर लिमिट कितनी है ट्वेंटी, और इन दोनों को अगर हम प्लस कर दें और डिवाइड बाय टू कर दें, दोनों को प्लस करने पे डिवाइड बाय टू कर दें, तो हमारा क्या आएगा आंसर, हमारा आएगा टेन, ठीक है। तो इसकी जो मिडल टर्म होगी, मतलब इसका जो मिड वैल्यू होगी वो होगी टेन परसेंट लोगों के कितने मार्क्स आए, एट परसेंट, ठीक है। सेम इसी तरीके से इसका भी करेंगे, ट्वेंटी प्लस फोर्टी कितना हुआ, sixty, sixty divide by two thirty, तो थर्टी परसेंट लोगों के जो मार्क्स आए, थर्टी परसेंट लोगों के जो मार्क्स आए वो कितने आए, ट्वेंटी परसेंट, है ना, ट्वेंटी परसेंट, क्लियर। इसके बाद नीचे वाले का सेम निकालते हैं, फोर्टी और सिक्सटी का टोटल कितना आएगा, हंड्रेड, हंड्रेड का आधा कितना हो गया फिफ्टी, तो फिफ्टी परसेंट लोगों के कितने मार्क्स आए, फिफ्टी परसेंट लोगों के मार्क्स आए फिफ्टी सेवन परसेंट, ठीक है। सिक्सटी टू एट्टी परसेंट लोगों के कितने मार्क्स आए, कितने होते sixty plus eighty, one forty, one forty का हाफ कितना होगा सेवेंटी, सेवेंटी परसेंट लोगों के कितने मार्क्स आए नाइन परसेंट, ठीक है। और eighty to hundred percent, one eighty का हाफ नाइन्टी परसेंट, तो नाइन्टी परसेंट का कितने मार्क्स आए सिक्स परसेंट, ठीक है। सिक्स परसेंट यूजर स्टूडेंट्स के सिर्फ नाइन्टी परसेंट मार्क्स आए हैं, ठीक है। अब हमें क्या करना है, देखो हमने ये कुछ डेटा फिल्टर आउट कर लिया, ठीक है, ये डेटा हमने क्या कर लिया, फिल्टर आउट कर लिया। अब हमें क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप, इसका होता है एक फॉर्मूला। क्या होता है, टेन का हम क्या निकालेंगे, एट परसेंट निकालेंगे, प्लस थर्टी का हम कितना निकालेंगे, ट्वेंटी परसेंट निकालेंगे, प्लस सेवेंटी का नाइन परसेंट निकालेंगे, प्लस नाइन्टी का सिक्स परसेंट निकालेंगे और सभी को टोटल कर देंगे, हमारा आंसर निकल जाएगा Mathematical Expectation. क्लियर? तो एग्जांपल बताता हूं मैं आपको करके। ये देखो, इन्होंने भी सेम यही काम कर रखा है यहाँ पर, ठीक है। तो Mathematical Expectation कैसे पता करेंगे यहाँ पर, इस पूरी क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। मैंने क्या करा, टेन का एट परसेंट निकाला, प्लस अगला थर्टी था, थर्टी का कितने परसेंट निकाला, ट्वेंटी परसेंट, प्लस फिफ्टी था, फिफ्टी कितने परसेंट निकाला, fifty seven percent, plus seventy था, सेवेंटी का कितना निकाला, नाइन परसेंट, प्लस नाइन्टी का कितना परसेंट निकाला, सिक्स परसेंट, तो टोटल आ गया फोर्टी सेवन परसेंट। तो ये हमारा हुआ Mathematical Expectation. समझ गए, ये फॉर्मूला है इसका, ठीक है। क्या निकाला, P one और P V one. P one क्या आपकी प्रोबेबिलिटी, ठीक है, और we one क्या है, वैल्यू। तो वैल्यू जो है उसकी प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर दो, जैसे टेन है इसको हमने एट परसेंट प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर दिया, इस वैल्यू को इस ट्वेंटी परसेंट प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर दिया, इस वैल्यू को इतने से मल्टीप्लाई कर दिया, तो हमारा टोटल आंसर आ गया Mathematical Expectation. समझ गए। अब हम समझते हैं प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन। तो ये आपने चैप्टर पहले आपने पढ़ रखा होगा इलेवन या ट्वेल्थ में, ठीक है। तो ये सिंपल सा कंसेप्ट है प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन। मैंने आपको अगर ये पढ़ा दिया एक बार तो उस टाइप का किसी भी टाइप का क्वेश्चन आ जाए एग्जाम में, देखो एक क्वेश्चन जरूर आएगा प्रिंसिपल ऑफ मैथमेटिकल इंडक्शन का, तो कोई भी अगर उससे रिलेटेड क्वेश्चन आ जाए तो आप इजिली कर पाओगे, बट इसको आप ध्यान से समझना, ठीक है। देखो सिंपल सा इसको करने के क्या है, the principle mathematical induction पहले पढ़ते हैं क्या होता है। Induction is a crucial concept in data structure and algorithm forming the basis of correctness proofs, ठीक है। हम क्या निकालते हैं, करेक्टनेस प्रूफ निकालते हैं इसके थ्रू। अब मैथमेटिकल इंडक्शन क्या लिखा है, method to prove a statement true for all natural numbers. तो देखो कैसे हम करते हैं मैथमेटिकल इंडक्शन। सबसे पहले हम ये चेक अज्यूम करते हैं कि सारे नेचुरल नंबर्स के लिए, सभी नंबर्स के लिए जो ये इक्वेशन है वो क्या होगी, ट्रू होगी, मतलब ये मेथड जो है प्रूव हो जाएगा, ठीक है। तो हमें ये प्रूव करना है यहाँ पर बेसिकली। तो इसके तीन स्टेप होते हैं। सबसे पहला है इंडक्शन बेस, दूसरा क्या है इंडक्शन हाइपोथेसिस, और तीसरा क्या है इंडक्शन स्टेप, ठीक है। तीन स्टेप बताऊंगा, रट लेना इसको, समझ लेना ढंग से, कुछ नहीं बेसिक मैथ्स है, मल्टीप्लाई गुणा भाग, बस यही चीजें और कुछ नहीं है उसमें एक्स्ट्रा चीज, ठीक है। तो ध्यान से समझना क्या है ये। सबसे पहले एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं, ठीक है। स्टेटमेंट क्या देखा, sum of First n positive integer is n into n plus one upon में टू। हमने ये पढ़ रखा है पहले से कि किसी भी सीरीज में जो n positive integers होते हैं, ठीक है, उन सभी का सम क्या होता है, n into n plus one upon में टू के इक्वल होता है, है ना। तो अब इसको प्रूव कैसे करेंगे हम, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या पढ़ना है, बेस स्टेप पढ़ना है। मैं टाइप करता हूँ इधर, ठीक है, मेरे लिए थोड़ा मैथ्स लिखना थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाएगा, बट कोशिश करते हैं लिखने की, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिखते हैं बेस स्टेप, ठीक है, बेस स्टेप। बेस स्टेप क्या हमारा बेसिकली, इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, ठीक है, ताकि आपको समझ आ जाएगी। तो बेस स्टेप होता है आपका बेसिकली सबसे पहला स्टेप जो आपको करना है। सपोज आपको क्या प्रूव करना है, आपके पास इक्वेशन है जैसे one plus two plus three plus four plus dot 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 plus n, ठीक है, इक्वल टू आपने प्रूव क्या करना है, आपने प्रूव करना है n into n plus one plus one और अपॉन में टू, ठीक है, हमें ये प्रूव करना है। अब हम कैसे प्रूव करेंगे इसको, तो बेस स्टेप में हमें क्या करना है, सबसे पहला काम मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस बढ़ा देता हूँ ताकि आपको क्लियरली समझ आ जाए, और इसको थोड़ा सा हम जूम कर लेते हैं ताकि थोड़ा सा और अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। तो बेस स्टेप में हम क्या करेंगे, सबसे पहला काम मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम क्या करेंगे, स्टेटमेंट में n की वैल्यू वन रख के देखेंगे, ठीक है, कि वो n के लिए ट्रू है कि नहीं, ठीक है। तो true for n equal to one, मतलब हम क्या चेक करेंगे कि ये n equal to one के लिए ट्रू है कि नहीं, ठीक है। तो सिंपल सा लॉजिक समझते हैं, ठीक है। अब देखो हमारे पास पूरी इक्वेशन है, क्या है, one plus two plus three plus four plus dot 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 plus n, ठीक है, इक्वल टू क्या है हमारे पास, n into n plus one upon में टू, है ना। अब मैं यहाँ पर n की जगह पे क्या रखता हूँ, वन रख के देखता हूँ, ठीक है। तो वन मतलब एक ही डिजिट का सम हम निकाल रहे हैं, ठीक है। तो एक डिजिट का सम क्या होगा, इक्वल टू वन ब्रैकेट में वन प्लस वन, ठीक है, डिवाइडेड बाय टू, ठीक है। तो हमने क्या करा, इसको डिवाइड करा, तो आंसर क्या आएगा हमारा, देखो हमारा आंसर आएगा वन प्लस वन हो गया two, two into one two, तो आ जाएगा टू अपॉन में टू, और ये आ जाएगा two two by two equal to one. तो देखो पहली डिजिट का सम, मतलब n मतलब क्या है आपका फर्स्ट डिजिट, ठीक है। तो पहली डिजिट का सम क्या आएगा, वन आएगा। तो देखो यहाँ पर वन आया, ठीक है। ये हो गया हमारा कंसेप्ट बिल्कुल ट्रू, ठीक है। पहली कंडीशन हमारी बिल्कुल ट्रू होगी, बेस स्टेप हमारा कंप्लीट हो गया। सभी में आपने यही करना है, सबसे पहले वन रख के देखना है, उसके बाद हम एज्यूम करेंगे इंडक्शन हाइपोथेसिस में कि हम n रखेंगे अगर, तो उसमें भी आपका सेम ही आएगा, ठीक है। हमें क्या प्रूव करना है, आ, क्या एज्यूम करेंगे कि n के लिए भी वो ट्रू होगा। Then हम उसकी जगह n plus one रखेंगे, ठीक है, तीसरा इंडक्शन स्टेप में, और हम प्रूव करेंगे L H S equal आता है आर एच एस के के नहीं, ठीक है। तो सिंपल सा हम लॉजिक करेंगे, ये स्टेप वन हमारा कंप्लीट हो गया। अब लिखेंगे सेकंड स्टेप इंडक्शन हाइपोथेसिस, ठीक है। हाइपोथेसिस हाइपोथेसिस क्या बोलता है कि assume it will be true for n as well, ठीक है, n, okay, n के लिए भी क्या होगा, ट्रू होगा ये, ठीक है। हम ये क्या करते हैं, एज्यूम करते हैं, इधर लिख देता हूं, assume that it will be true for n, ठीक है। अब थर्ड स्टेप क्या आता है, इंडक्शन स्टेप आते हैं। तो अब हम यहां लिखेंगे इंडक्शन स्टेप। अब ये मुद्दा आपको मेन करके दिखाना है इंडक्शन स्टेप, ठीक है। Prove true for n plus one, हमें क्या प्रूव करना है, prove true for n plus one, ठीक है। हमें n plus one के लिए भी उसको क्या करना है, ट्रू प्रूव करना है। तो अब सिंपल सा हम लॉजिक लगाते हैं। हमारे पास क्या थी इक्वेशन पूरी, ये थी, ठीक है, हमारे पास इक्वेशन ये थी, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इसको ट्रू प्रूव करना है, किसके लिए, n के लिए। तो थोड़ा सा और जूम कर लेते हैं ताकि आपको और अच्छे से क्लियर क्लियर साफ साफ दिख जाए, ठीक है। तो अब हम किससे किसके लिए प्रूव करेंगे, ट्रू करेंगे n plus one के लिए। तो हम क्या रखेंगे, जहां जहां n दिख रहा है वहां वहां पर क्या रखेंगे, n plus one, ठीक है, पुटिंग n plus one, ठीक है। n plus one रखने पे क्या बन जाएगा ये, one plus two plus three plus four plus dot dot dot, ठीक है। और ये बन जाएगा हमारा आगे n की जगह पे हम क्या रखेंगे, n plus one, n plus one, okay, equal to. अब राइट साइड में भी हमें क्या करना है, n plus one रखना है, क्योंकि हम राइट साइड में n plus one रख के और फिर इसको लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड के इक्वल प्रूव करेंगे, ठीक है। तो इधर राइट साइड में n plus रखेंगे तो पहले n की जगह आ जाएगा n plus one, ठीक है। दूसरे ब्रैकेट में क्या है, देखो हमने क्या करा, इस पूरे की जगह पे हमने क्या रख दिया, n plus one रख दिया, ठीक है। सेम ऐसे ही ये वाला ब्रैकेट में क्या था, n plus one था ऑलरेडी, ठीक है, लेकिन हम इस n की जगह पे क्या रखेंगे, इस n की जगह पे हम रख देंगे n plus one, ठीक है।
और डिवाइडेड बाय पूरे के क्या था टू, डिवाइडेड बाय टू हो गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट हमारा जो स्टेप होगा, हमें लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड के इक्वल प्रूव करना है, ठीक है। अब लेफ्ट हैंड साइड में आप ये ध्यान से देखो कि ये अगर आपकी टर्म्स ऐसी है one plus two plus three plus four और डॉट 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 लास्ट में क्या है एन प्लस वन, तो एक चीज बताओ इसके ठीक पहले वाली टर्म क्या होगी, मतलब इसके ठीक पहले वाली टर्म, ठीक है, तो वो होगी आपकी one plus two plus three plus four dot dot dot, यहाँ पर प्लस लिख देते हैं, ठीक है, प्लस इससे पहले वाली टर्म ठीक होगी एन और इसके बाद वाली क्या है हमारी एन प्लस वन, समझे। मतलब हमने क्या करा है, हमने सिंपली लेफ्ट हैंड साइड को लिया है, ठीक है, एल एच एस को, और एल एच एस को हम प्रूव कर रहे हैं, ठीक है, हम प्रूव कर रहे हैं, क्या प्रूव कर रहे हैं, राइट हैंड साइड के, ठीक है। तो हमने क्या करा, हमने ये एज्यूम करा कि अगर ये एन प्लस वन है तो ठीक इसके पहले वाली टर्म क्या होगी, एन होगी, क्लियर। क्योंकि ये कैसे चल रहा है देखो, अगर ये चार है तो इसके पहले वाली टर्म क्या है, तीन है, मतलब वन माइनस है ना, तो अगर हम एन प्लस वन में से वन माइनस कर देंगे तो एन एन बच जाएगा, है ना। तो हम यहाँ पर आगे प्रूव करते हैं इसको। अब हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था, देखो one plus two plus three plus four कहां तक, एन तक। हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था, ऊपर हमने लिख भी रखा है वो फॉर्मूला, अभी हम दिखाते हैं आपको। हमने कहां लिखा था, यहां कहीं लिखा था, हाँ यहां लिखा था हमने। ये देखो हमने फॉर्मूला लिखा था कि इस पूरे का सम क्या होता है, इसके इक्वल होता है, तो हम यहां से इसके फॉर्मूले को कॉपी कर लेंगे, ठीक है। मतलब इस सीरीज का सम क्या होता है एन तक, इसके इक्वल होता है। तो हम इस पूरे को कॉपी करके और इसको यहां पर यूज करेंगे। तो हम क्या करेंगे यहां पर सिंपली इसको थोड़ा और जूम कर लेता हूं और सिर्फ कैनवस कैनवस देखते हैं, ठीक है, थोड़ा और जूम कर लेते हैं, बस इससे ज्यादा नहीं होगा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, हम इस पूरे की जगह पे, इस पूरे का कलर मैं थोड़ा चेंज कर देता हूं ताकि आपको पता चल जाए, सॉरी, इस पूरे की जगह पे पूरा ही कलर चेंज हो गया, कोई नहीं, इस पूरे की जगह पे हम क्या पुट कर देंगे, अपना फॉर्मूला पुट कर देंगे, ठीक है, ध्यान रखना, इस पूरे की जगह पे हम क्या पुट कर देंगे, अपना फॉर्मूला। तो मैंने क्या करा, इधर लगा दिया ब्रैकेट, और इस पूरे की जगह पे हम पुट कर देते हैं अपना फॉर्मूला, ठीक है, और यहां पर प्लस क्या है लास्ट में, n plus one, n plus one, ठीक है, क्लियर यहां तक।
ठीक है, तो यहां तक I think आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, देखो यहां पर अपॉन में टू है, तो इस पूरे के अपॉन में हमें टू चाहिए, तो हम क्या करेंगे, टू से मल्टीप्लाई कर देंगे इसको भी, और इस पूरे के अपॉन में टू लिख देंगे। हम लिख देंगे इक्वल टू एन ब्रैकेट में एन प्लस वन, ठीक है। इसके बाद हम क्या लिखेंगे, plus two into n plus one, ठीक है, और इस पूरे के अपॉन में, इस पूरे के अपॉन में हम क्या लिख देंगे, टू लिख देंगे, सॉरी टू लिख देंगे। ठीक है, हमने क्या लिया, बेसिकली एल सी एम लिया है। ठीक है, आप अगर इसको नॉर्मल ड्रॉ करोगे तो वो कुछ ऐसा दिखेगा आपको, मैं आपको दिखा देता हूँ लिख के। ये देखो, ये ऐसा है जैसे हमारा n sorry n plus one, ठीक है, क्या है आपका n plus one है, इसको बाहर ब्रैकेट में डाल दिया और यहाँ पर बाहर क्या है, n है। ठीक है, बाहर क्या है आपका, n है। अब हम क्या करेंगे, इस पूरे के अपॉन में क्या है, इस पूरे के अपॉन में मान लो टू था, ठीक है, और यहां पर लिखा था प्लस एन प्लस वन, ठीक है, एन प्लस वन। तो अगर हम इन दोनों का एल सी एम लेंगे, इन दोनों का हम एल सी एम लेंगे तो एल सी एम कितना आया दोनों का, टू, ठीक है, तो वन इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा और टू इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये बन जाएगा आपका n bracket में n plus one, ठीक है, समझ आ गया यहाँ तक। और प्लस टू से जब इस पूरे को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा टू ब्रैकेट में n plus one, right. अब हम क्या करेंगे, अब हम सिंपल सा एक सिस्टम करेंगे, इन दोनों में देखो इसमें भी n plus one आ रहा है, इसमें भी n plus one आ रहा है, तो दोनों में से n plus one हम कॉमन ले लेंगे। ठीक है, तो दोनों में से कॉमन आ गया n plus one. तो जब दोनों में से n plus one common आ गया तो यहाँ क्या बचा आपका, यहाँ बचा देखो सिर्फ n बच गया, ठीक है, क्योंकि ये तो पूरा क्या आ गया, कॉमन आ गया, ठीक है, तो यहाँ बच गया n और प्लस यहाँ बच गया आपका टू, ठीक है, और इसके अपॉन में, पूरे के अपॉन में क्या था, टू था, क्लियर। ठीक है, देखो यहां पर हमने देखा, ये देखो यहां तक समझ आ रहा है, ये क्या कर रहा है और ये क्या कर रहा है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हमने इसको इस फॉर्म में बना दिया, ठीक है, हमने इसको इस फॉर्म में बना दिया। मैं यहां पर इसकी फॉर्म लिख देता हूं, ठीक है, n into sorry n plus one ये पूरा ब्रैकेट में, ठीक है, इंटू एन प्लस टू, और पूरे का अपॉन में क्या है, पूरे का अपॉन में है टू, ठीक है, क्लियर। अब देखो यहां पर हम क्या करेंगे, हमने लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करा था, मतलब एल एच एस को सॉल्व करा था। अब हम आर एच एस में, मतलब राइट हैंड साइड में इस वाले को सॉल्व करते हैं, या फिर हम इसको ऐसे ही बना देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, इस वाले को फॉर्म को हम ऐसे फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं, बात बराबर हो जाएगी, ठीक है। अब देखो ध्यान से हम क्या करेंगे, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या, देखो n plus one, ठीक है, ब्रैकेट में n plus two को मैं ऐसे लिख सकता हूं n plus one plus one, क्योंकि वन प्लस वन क्या होता है, टू होता है, ठीक है, और पूरे के अपॉन में क्या है, टू है, है ना। अब हम क्या कर सकते हैं, क्या इसके अंदर ब्रैकेट लगा दे, कोई दिक्कत तो नहीं है, इस पूरे के अंदर अगर हम ब्रैकेट लगा दें तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। चलो मैं ब्रैकेट भी लगा देता हूं, ये लगाया ब्रैकेट और ये लगा दिया मैंने यहाँ पर ब्रैकेट। तो अब देखो ये क्या बन गया, ये बन गया आपका right hand side R H S. देखो ये पूरा इससे मैच कर गया, समझ गए। तो यही काम आपको करना है मैथमेटिकल इंडक्शन में। आपको क्या करना है, पहला स्टेप आपको क्या करना है, बेस स्टेप करना है जिसमें हम वन रखेंगे, ठीक है, n की जगह पे, और वो चेक करेंगे कि उसकी फर्स्ट टर्म के इक्वल आ रहा है कि नहीं। फिर इसके बाद हाइपोथेसिस हम मानेंगे कि n के लिए भी ट्रू होगा, फिर तीसरा मानेंगे तो n plus one के लिए भी क्या होगा, टू होगा। तो दोनों साइड n plus one रखा, इस पूरे क्वेश्चन में दोनों साइड क्या रखा, n plus one रखा, और आपका सॉल्व हो गया, है ना। सेम इसी तरीके से अगर आपको कुछ क्वेश्चन दे दिए जाए तो आप सॉल्व कर सकते हैं। ये देखो एक ये क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है। सिंपल क्या है, one square two square three square dot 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 plus n square, है ना, सभी का स्क्वायर का सम है ये, है ना। और वो किसके इक्वल प्रूव करना है, n into n plus one into two n plus one, इसके इक्वल हमें प्रूव करना है। तो ये अब आप बहुत इजीली कर सकते हैं क्योंकि आपको समझा दिया कि कैसे करना है, है ना। देखो मैं इसमें हिंट देता हूं आपको दोनों में, ठीक है। इस वाले में कौन सा फॉर्मूला लगेगा आपका, देखो आपको एक सीरीज मिल रही है, क्या है, वन का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर डॉट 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 कहां तक, एन का स्क्वायर। तो इसका मैंने ऊपर एक फॉर्मूला देखा था, देखो आपको दिखाता हूं मैं ये फॉर्मूला, इसको थोड़ा सा ना मैं जूम हटा देता हूँ और हम इसको उठा के यहां लिखा था। तो देखो ये वाली सीरीज दिख रही है, one square plus two square plus dot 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 n square किसके इक्वल होता है, इस पूरे के इक्वल है, है ना। सेम उसी तरीके से आपको इसमें अप्लाई करना है। पहले आपने क्या करना है, वन रख के देखना है, क्या वन रखने पे आंसर सेम आ रहा है। अगर आंसर सही आ रहा है वन रखने पे, फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, एन रखेंगे, ठीक है। उसके बाद हम एज्यूम करेंगे हाइपोथेसिस कि हाँ एन के लिए भी ट्रू होगा, फिर हम एज्यूम करेंगे एन प्लस वन के लिए भी ट्रू होगा। तो एन प्लस वन रख के फिर इसके बाद इसके सिर्फ पहले वाली टर्म है उसकी जगह फॉर्मूला पुट करके आप प्रूव कर सकते हैं। सेम ऐसी इसको करेंगे, ठीक है, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, मतलब क्या है सिंपल सा, ये टू की पावर है, ठीक है। अब टू की पावर कुछ भी हो, टू की पावर वन हो, टू हो, थ्री हो, तो उसको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। देखो इसमें भी सिंपल सा एक लॉजिक लगेगा आपका। अगर यहां पर सिर्फ टू टू है, ठीक है, तो टू अगर हम सारी टर्म में से टू कॉमन ले लें, ठीक है, या टू की पावर एक्स टू की पावर एन बना दें, कॉमन ले लें टू की पावर एन, तो हम उसको सॉल्व कर सकते हैं। तो आप इसको एक बार ट्राई करना, अगर ना मिले आप ऑनलाइन रिसर्च कर लेना थोड़ा सा, आपको मेरे हिसाब से सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। हो सकता है लॉग यूज हो, बट लॉग यूज नहीं होगा इसमें, ये सिंपली आपका सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया। आगे के दो क्वेश्चन आपको होमवर्क में करने हैं, ठीक है, ये भी ट्राई कर लेना, इसमें भी आपके फॉर्मूलेज लग जाएंगे और आपका सॉल्यूशन आ जाएगा। अगला पढ़ते हैं एफिशिएंसी ऑफ एल्गोरिदम, ठीक है। एफिशिएंसी हम कैसे कैलकुलेट करते हैं किसी भी एल्गोरिदम की, तो एफिशिएंसी डिपेंड करती है आपकी एल्गोरिदम पे कि एल्गोरिदम कितना फास्ट परफॉर्म कर रही है, ठीक है, उस चीज पे आपकी एफिशिएंसी डिपेंड डिपेंड करती है। अब ध्यान से समझना, Understanding the efficiency of an algorithm involves grasping the concept of size of a problem instance and its role in determining the complexity of the solution. ठीक है, मतलब कितने बड़ा साइज हम यूज करेंगे डेटा का, उसको यूज करने वाले, उसको सॉल्व करने के लिए। चलो एक एग्जांपल बताता हूं। आपने देखा होगा फेसबुक या इंस्टाग्राम पे जब आप रजिस्टर करते हो और एक यूजर नेम क्रिएट करते हो, तो आप यूजर नेम टाइप करते हो कट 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 कट, और वो बता देता है कि it is already taken, बताता है ना it is already taken. अगर ये टेकन बताता है तो वो कितने सेकंड का टाइम लेता है, विद इन अ सेकंड आपको बता देता है कि ये ऑलरेडी टेकन है, ठीक है। बट आपने कभी सोचा, एज्यूम करा है कि फेसबुक के मान लो बिलियंस ऑफ यूजर्स हैं और उन सभी यूजर्स में आप ये समझ लो कैसे with in a second check हो जाता है कि हाँ ये यूजर नेम अवेलेबल है या नहीं, क्योंकि हर एक का यूनिक यूजर नेम है, और कैसे वो उन सभी को कैलकुलेट करके एकदम एग्जैक्ट तरीके से आपको बता देते हैं, है ना। तो ये चीज आपकी मैटर करती है एफिशिएंसी को चेक करने में। अब दो पर्सन है, एक ने एल्गोरिथम लिखी, उसका कम से कम पांच मिनट में रिस्पॉन्स आ रहा है या दस मिनट में आ रहा है, और एक ने लिखी विद इन अ सेकेंड आ रहा है, तो कौन सी बढ़िया है? जिसमें कम टाइम लग रहा है, है ना। यूजर एक्सपीरियंस बढ़ता है इससे। अब आगे देखो, for instance multiply two two by two matrix takes time less than multiply two hundred by hundred messages using the same algorithm, ठीक है। अगर किसी algorithm hundred by hundred matrix को आप क्या कर रहे हो, मल्टीप्लाई कर रहे हो, और एक में टू बाय टू वो कर रहे हो, बट हंड्रेड बाय हंड्रेड वाला कम टाइम ले रहा है, तो वो ज्यादा अच्छी एल्गोरिथम है, ठीक है। The illustration the importance of the size of the problem instance is determining the algorithm's time complexity. तो जितना कम टाइम लगेगा उतना बढ़िया है, तो उसी समय पता चलता है कि उस एल्गोरिथम की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होती है, ठीक है। इसके बाद size of instance, the size of the problem instance is crucial in determining the algorithm complexity. It varies based on the problem, ठीक है। सपोज आप सॉर्टिंग एल्गोरिथम बना रहे हो तो नंबर ऑफ एलिमेंट आपका साइज डिफाइन करेगा डिफाइन करेगा, ठीक है। जैसे मान लो आप एक एरे दे रहे हो और उसको बोल रहे हो सॉर्ट कर दे, अगर उसमें मान लो हजार एलिमेंट है और अगर आप बहुत एक्सट्रीम लेवल पे देना चाहते हो, बहुत पावरफुल मतलब टेस्टिंग करना चाहते हो उस एल्गोरिथम की, तो आपने एक लाख की एरे दे दी, है ना। तो आपने क्या करा, नंबर ऑफ एलिमेंट बढ़ा दिए ताकि उसकी कॉम्प्लेक्सिटी अच्छे से चेक हो सके, है ना। तो आपने साइज इंक्रीज कर दिया प्रॉब्लम का। सेम उसी तरीके से अगर कोई पॉलिनोमियल सॉल्व करता है, कोई इक्वेशन पॉलिनोमियल सॉल्व करता है, तो आप क्या करोगे, उसकी डिग्री बढ़ा दोगे। डिग्री मतलब आप उसकी मान लो पावर्स बढ़ा दोगे पॉलिनोमियल की, ठीक है। जैसे स्क्वायर वाली प्रॉब्लम है, वो कह रहा है कि आप पांच सेकंड में सॉल्व कर पा रहा है, अब आपने क्यूब वाली दे दी, उसकी पावर सिक्स वाली दे दी या पावर ट्वेल्व वाली दे दी, तो जितनी ज्यादा पावर होगी उतनी बढ़िया है। इसमें नंबर ऑफ टर्म्स मैटर नहीं करती, नंबर ऑफ पावर्स मैटर करती है ना। तो हर एक का साइज ऑफ इंस्टेंस मैटर करता है, डिपेंड ऑन प्रॉब्लम्स, ठीक है। अब मेजरिंग एफिशिएंसी कैसे मेजर करते हैं, सबसे पहला क्या टाइम कॉम्प्लेक्सिटी कैलकुलेशन। तो हम क्या करते हैं, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी की कैलकुलेशन करते हैं। Mathematically determine the time needed by algorithm is general instance of size is n। तो हम जनरल इंस्टेंस में बोलते हैं कि उसमें n number of entries हमने यूज करी है, या n number of data, n number of power, सबको n मानते हैं जनरल जनरल टर्म में। जैसे पॉलिनोमियल के लिए अगर पावर है तो उसके लिए n होगा पावर, ठीक है, n number of powers हमने यूज करी है, या एरे के एलिमेंट्स हो तो उसमें n number of elements हमने यूज करे हैं, ठीक है।
Assigning constant unit of the time to the basic instruction, जो बेसिक इंस्ट्रक्शन होते हैं जैसे असाइनमेंट ऑपरेटर, असाइनमेंट पता है क्या होता है, इक्वल टू, जैसे हमने लिखा let a equal to five, assignment operator, read operator, write operator, और जो कंपैरिजन ऑपरेटर होते हैं, if else condition जो होती है, उनके हम क्या करते हैं, कांस्टेंट यूनिट मानते हैं टाइम की, ठीक है। Time for looping depend on number of loop executions, ठीक है। अब लूप कितने एग्जीक्यूट हो रहे हैं उस पर डिपेंड करता है टाइम ऑफ लूपिंग, ठीक है। सपोज आपका एक लूप एग्जीक्यूट हो रहा है, या आपका एक लूप के अंदर लूप एग्जीक्यूट हो रहा है, या लूप दोनों पैरेलली कर रहे हैं, ऊपर भी लूप है उसके ठीक बाहर एक नीचे लूप है, तो वो डिपेंड करता है टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी। Total time is the sum of the basic unit of all instruction, मतलब इन सभी इंस्ट्रक्शन की यूनिट्स का जो सम होता है वही आपकी टोटल टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है। इसके बाद लैंग्वेज एंड सिस्टम डिपेंडेंस, मतलब ये आपकी लैंग्वेज और सिस्टम पे भी डिपेंडेंट होती है। सपोज आप कोई प्रोजेक्ट पी एच पी में बना रहे हो, कोई प्रोजेक्ट नोड जे एस में बना रहे हो, कोई प्रोजेक्ट डॉट नेट में बना रहे हो, कोई प्रोजेक्ट जावा में बना रहे हो, तो सभी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज अलग अलग क्या होती है, अपनी कॉम्प्लेक्सिटी होती है, अलग अलग उनकी प्रोग्रामिंग की स्पीड होती है। पाइथन में बना रहे हो तो उसकी स्पीड अलग होगी, ठीक है। इसके बाद different computer have different speeds, मतलब अलग अलग सिस्टम की अलग अलग स्पीड्स भी होती है। किसी में दो कोर का प्रोसेसर लगाया, किसी में सिक्स कोर का, किसी में एट कोर का, तो कोर्स पे भी डिपेंड करता है, किसी में ज्यादा रैम है, किसी में कम रैम है, तो उस पे भी कॉन्फ़िगरेशन पे भी डिपेंड करता है, ठीक है, कि आपकी स्पीड कितनी होगी। तो जनरलाइजेशन करते हैं इसका। Apply the approach for the general size n of an arbitrary instance which can be arbitrary large, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, ये सभी अप्रोच को यूज करते हैं जनरलाइज साइज एन के लिए, ठीक है। कॉन्सिक्वेंस क्या है, if the time taken by one machine for a problem is polynomial or exponential function of the problem size, then every machine time is also polynomial and exponential function respectively in the problem size, ठीक है। मतलब अगर एक में जो आउटपुट आ रहा है सेम आउटपुट बाकी मशीन्स में भी आएगा, है ना, आउटपुट सेम रहेगा, ये ध्यान रखना, ठीक है। अब पढ़ते हैं well known asymptotic functions and notation, ठीक है, asymptotic functions and notations. Asymptotic analysis and notation, which is, what is it? सबसे पहले समझते हैं। Asymptotic analysis is a form method, formal method to analyze the time and the space complexity of an algorithm based on input size. मतलब asymptotic notation से हम ये बताते हैं कि कौन से एल्गोरिथम का कितना टाइम लगेगा और कितनी अच्छी एल्गोरिथम है, उसकी कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी। मतलब हम टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बताते हैं और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी बताते हैं, ठीक है। It helps understand how an algorithm efficiently change changes as the input size growth. मतलब ये हमें ये भी बताता है अगर इनपुट बढ़ता गया तो वो एल्गोरिथम कैसे अपने साइज को मैनेज करेगी, कैसे एफिशिएंटली वर्क करेगी।
अब टाइम कॉम्प्लेक्सिटी का एग्जांपल समझते हैं, ठीक है। For sorting algorithm like bubble sort और इंसर्शन सॉर्ट बोल लो आप, दोनों सेम ही है। बबल सॉर्ट वर्स्ट केस क्या होता है, टी एन मतलब time complexity of n equal to n square, and merge sort की जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है वो होती है n log base two n, ठीक है, एन लॉग एन। तो यहां से एक चीज ध्यान रखना कि वर्स्ट केस हम लेते हैं हमेशा। वर्स्ट केस क्या होता है बेसिकली, वर्स्ट केस हमें ये बताता है कि खराब से खराब सिचुएशन में वो कितना टाइम लेगा, ठीक है, वो हमें वर्स्ट केस बताता है। तो हमेशा हम जो कंसीडर करते हैं वो वर्स्ट केस करते हैं। मैंने एग्जांपल ही बताया था अपनी लास्ट वीडियो में बताया था कि एक एरे उसमें पांच एलिमेंट है सपोज, ठीक है। अब वो कितने टाइम चलेगा उसमें, अगर मान लो हमें एक नंबर फाइंड करना है, सपोज में सिक्स फाइंड करना है, ठीक है, तो वो कैसे चेक करेगा, पहले पहला नंबर चेक करेगा, दूसरे पोजीशन पे चेक करेगा, तीसरे पे करेगा, चौथे पे और पांचवे पे, टोटल पांच साइज है, है ना, पांचवे पे चेक करेगा। बट अगर उसको पहले पे ही चेक करके उसको सिक्स मिल जाता है तो वो वही खत्म हो जाएगा, है ना, तो उसकी कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, वन, ठीक है। और अगर मान लो उसको मिड में मिलता है सिक्स, तो उसकी कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, थ्री, तीन बार लूप चलना पड़ा, ठीक है। और अगर उसको एंड में मिलता है तो वो फाइव टाइम्स रन होगा, है ना। तो उस कंडीशन में हम क्या करते हैं, एन कंसीडर करते हैं। एन होता है नंबर ऑफ साइज, मतलब कितने साइज की एरे है, मतलब पांच की एरे है तो एन हो गया आपका फाइव, है ना, तो मतलब एन टाइम्स वो लूप चलेगा, समझ गए। इसके बाद हम पढ़ते हैं एसिम्प्टोटिक बिहेवियर के बारे में। एसिम्प्टोटिक बिहेवियर क्या कहता है, asymptotic behaviour focus on how a function grow as n become very large. जैसे जैसे एन की वैल्यू बढ़ती जाती है तो Function कैसे कैसे ग्रो करता है वो हमारे एसिम्प्टोटिक बिहेवियर बताता है। Small value of n are ignored and the goal is estimated how slow the program will be on large inputs. देखो छोटे छोटे इनपुट पे तो सारे प्रोग्राम अच्छे रन कर जाते हैं, बट असली प्रोग्राम वही होता है जो बड़े लेवल पे, मतलब बड़े इनपुट पे, लार्ज इनपुट साइज पे चल जाए। सपोज मैं एक लूप चलाता हूँ और वो लूप कितने तक चल रहा है, टेन तक चला, तो with in a second execute हो जाएगा। बट अगर मैं उसको वही दस लाख बार लूप को रन करूं तो दस लाख बार रन होने में वो टाइम लेगा, ठीक है। Slower asymptotic growth rate indicates better algorithm, ठीक है, मतलब जितनी ज्यादा कम तरीके से बढ़ रही, स्लोअर रेट, स्लोअर रेट समझ रहे हो, मैं इनपुट ज्यादा ज्यादा बढ़ा रहा हूं, मैंने एक से दस लाख करा तो मिनिमम जरा सा कुछ सेकंड का फर्क आया, एक या दो सेकंड का, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जहां डिफरेंस आपका पचास पचास सेकंड का आ रहा है तो वो बहुत खराब है, मतलब हमें कम से कम गैप चाहिए, है ना, एग्जीक्यूशन टाइम जो है वो जल्दी से जल्दी होना चाहिए। तो बेटर एल्गोरिथम कौन सी होती है जिसकी एसिम्प्टोटिक ग्रोथ रेट क्या है वो कम हो, ठीक है, स्लो हो, ठीक है।
इसके बाद comparison, merge sort is better than the standard sorting algorithm. जो स्टैंडर्ड सॉर्टिंग है उससे मर्ज सॉर्ट ज्यादा बेटर है। Binary search is better than linear search, ठीक है। Linear algorithm is asymptotically better than quadratic. Linear क्या होती है, क्वाड्रेटिक से बेटर होती है। पता ही है आपको, क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करना थोड़ा कॉम्प्लेक्स टास्क है और जो लीनियर इक्वेशन है उनको सॉल्व करना बहुत ईजी टास्क है, तो लीनियर बहुत ईजिली सॉल्व हो जाता है, क्वाड्रेटिक थोड़ा टाइम लेती है, ठीक है, तो लीनियर ज्यादा बेटर है। इसके बाद कॉमन ऑर्डर समझ लो, ठीक है। सबसे फास्ट कौन सा होता है, सबसे फास्ट होता है एन। क्या होता है सबसे फास्ट? एन, ठीक है। इसके बाद सेकंड नंबर पे क्या होता है, लॉग एन। ध्यान से समझना, सेकंड नंबर पे क्या आता है, लॉग एन कॉम्प्लेक्सिटी, ठीक है, मतलब वन से थोड़ी सी ये स्लो होती है, ठीक है, लेकिन उससे और स्लो क्या होता है, एन, ठीक है, लीनियर। इसके बाद आता है एन लॉग एन, ये आपका एन लॉग एन Function होता है, ये और स्लो होता है लीनियर से भी। इसके बाद आता है क्वाड्रेटिक, मतलब एन स्क्वायर कॉम्प्लेक्सिटी, जो और स्लो होती है। ऐसी एन क्यूब, जैसे जैसे पावर बढ़ती जाएगी वो और स्लो होती जाएगी, ठीक है। N cube complexity, n k, n to the power k polynomial, ठीक है, और two to the power n exponential, ये सारे आपके क्या है, सीरीज हैं, ऑर्डर हैं ग्रोथ के, ठीक है। सबसे बेस्ट कौन सी होगी, जिसकी कॉम्प्लेक्सिटी वन हो, वो तो सबसे बेस्ट होती है। जिसकी कॉम्प्लेक्सिटी एक्सपोनेंशियल है वो सबसे वर्स्ट होती है, मतलब उसमें सबसे स्लो होती है वो। बट ये ध्यान रखना कि ये सब ग्रोथ का ऑर्डर में लगे हुए हैं, मतलब ये वाली सबसे फास्ट, फिर ये हल्की सी स्लो, उससे थोड़ी स्लो और और स्लो और स्लो, ऐसे करके चलती जाती है, ठीक है। अब पढ़ते हैं worst case and average case analysis, ठीक है। वर्स्ट केस क्या होता है, focus on the maximum time an algorithm takes for any input of the size, ठीक है। वर्स्ट केस क्या होता है, ज्यादा से ज्यादा कितना टाइम लेगी। मैंने एग्जांपल बताया एरे का पांच एलिमेंट है तो ज्यादा से ज्यादा कितना टाइम लेगी, फाइव तक लेगी, मतलब उसकी लेंथ तक लेगी, एन तक लेगी, है ना। तो हम एन तक उसका मैक्स साइज लेते हैं, तो वो वर्स्ट केस होता है। एवरेज केस क्या होता है, calculation the ex ex expected time spend on a random choose input, often more challenging and involve probabilistic argument, ठीक है। हमने एक मेथड uh, पढ़ा था प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करने का, ऊपर हमने पढ़ा था, तो उसी से हम क्या निकालते हैं, एवरेज केस निकालते हैं। ये एवरेज केस एनालिसिस है, ठीक है। इसके बाद drawbacks of asymptotic analysis. Drawback क्या है, इग्नोरिंग कांस्टेंट। देखो कांस्टेंट को तो ये इग्नोर कर देता है, ठीक है। आपने जब भी कॉम्प्लेक्सिटी निकालते हो तो हम क्या लेते हैं, हायर डिग्री लेते हैं, मतलब उस पूरे एक्सपोनेंट की हायर डिग्री क्या होगी, वही हमारी क्या होती है, कॉम्प्लेक्सिटी होती है। जैसे मान लो कि इक्वेशन है जिसमें n की मैक्सिमम पावर है n square, तो हम कॉम्प्लेक्सिटी लेंगे n square, बाकी सबको इग्नोर कर देंगे, है ना। अगर मान लो किसी में n log n है, ठीक है, और एक में आ, सिर्फ n है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, n को भी इग्नोर मारेंगे, log n n log n को ले लेंगे, ठीक है।
तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, हम काफी चीजों को इग्नोर कर देते हैं, तो कॉन्स्टेंट्स को हम इग्नोर कर देते हैं, ठीक है। दूसरा, worst case versus average case performance का क्या ड्रॉबैक है? An algorithm with the better worst case perform may not be the best choice if another algorithm has better average performance given expected inputs, ठीक है। अब देखो ध्यान से समझना इस लाइन को, algorithm with better worst case performance, अगर एक एल्गोरिथम है उसकी वर्स्ट केस की क्या है, बेटर परफॉर्मेंस है, ठीक है, may not be the best choice, वो हो सकता है बेस्ट चॉइस ना हो। If algorithm has better average performance given expected input, अगर एवरेज परफॉर्मेंस उसकी अच्छी आ जाती है ना तो हम उसको कंसीडर करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है there are mainly three asymptotic notation. तो हमारी तीन asymptotic notation होती है। पहली होती है नोटेशन ओ, जिसे हम बोलते हैं Big O, ठीक है। दूसरा होता है नोटेशन ओमेगा, ठीक है, जिसका ये सिंबल होता है। तीसरा होता है नोटेशन थीटा, ठीक है, बिग ओ, बिग ओमेगा और थीटा, ठीक है। तो वैसे मेनली दो और होती है, ठीक है, वो हम इसमें डिस्कस नहीं करेंगे, हम सिर्फ यही तीन डिस्कस करेंगे, ठीक है, इस टॉपिक में। तो सबसे पहले पढ़ते हैं हम Big O नोटेशन, जिसे हम अपर बाउंड भी बोलते हैं, ठीक है। तो upper bound big O notation होती क्या है, पहले ये समझते हैं। थोड़ा सा मतलब कॉम्प्लिकेटेड है ये टॉपिक, कई बच्चों को समझ नहीं आता है, बट हम कोशिश करेंगे इसमें हंड्रेड एंड वन परसेंट आपको समझाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो Big O नोटेशन समझने से पहले, ठीक है, सबसे पहले हम क्या चीज समझते हैं, ध्यान से समझना इस चीज को, हम समझते हैं इसका ग्राफ, ठीक है। तो मैं इधर एक ग्राफ ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है, इसको थोड़ा और छोटा कर लेते हैं यहाँ से। यहाँ पर एक ग्राफ ड्रॉ करते हैं और बढ़िया सा ग्राफ ड्रॉ करेंगे ताकि आपको बहुत इजीली समझ आ जाए, ठीक है। तो मैं ग्राफ ड्रॉ करता हूँ, ये देखो, ये हो गया आपका एक एरो, ठीक है, ग्राफ का, और यहीं से मैं बना देता हूं सेकंड एरो, ठीक है। देखो ये नीचे वाला जो एरो है ये हमें क्या रिप्रेजेंट करता है, ये नंबर ऑफ इनपुट्स को रिप्रेजेंट करता है, जिसे बोलते हैं हम एन, ठीक है। क्या रिप्रेजेंट करता है, इनपुट को, जिसे हम क्या बोलते हैं एन। मैंने कर दिया इधर एन, ठीक है। तो ये नंबर ऑफ इनपुट को मतलब एन को रिप्रेजेंट करता है, और इसके साथ में एक मिनट मैं इसको सेव करके एक बार रीलोड कर लेता हूँ ताकि और अच्छे से क्लियर हो जाए।
ठीक है, ये हमारा है n। Okay, अब इसके बाद जो सेकंड एक्सिस है, ये एक्सिस हमारा क्या रिप्रेजेंट करता है, ये रिप्रेजेंट करता है टाइम, जिसे हम बोलते हैं t। ठीक है, तो मैं इधर बना देता हूं टाइम मतलब t, ये बना दिया हमने टाइम, ठीक है, t। अब एक ध्यान से देखना, ये हमारा टाइम है, ठीक है, और ये हमारा क्या है, नंबर ऑफ इनपुट, ठीक है। अब हमारे पास दो फंक्शंस हैं, मैं दोनों का ग्राफ ड्रॉ कर देता हूं, ठीक है। पहला Function है एफ एन, जिसका ग्राफ कुछ ऐसे जा रहा है, ठीक है। ये क्या है हमारा एफ एन, एन क्या है इसका, number of size of input, ठीक है। ये हमारा है एफ एन, इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं ताकि इजीली दिख जाए, ठीक है। और एक और यहां पर लाइन ड्रॉ कर देते हैं हम, ये है हमारा जी एन, जिसे बोलते हैं हम सी जी एन, ठीक है। ये हमारा C into G N, ठीक है, सी जी एन। अब देखो उसकी डेफिनेशन कहती क्या है, पहले हम एक बार डेफिनेशन पढ़ते हैं, ठीक है। Big O notation is a way to represent upper bound, जिसे हम क्या बोलते हैं, अपर बाउंड बोलते हैं, ठीक है। और वर्स्ट केस भी हम इसको बोलते हैं, scenario of an algorithm running time for large input size, ठीक है। इसे हम अपर बाउंड बोलते हैं। अब देखो उसको अपर बाउंड बोला क्यों जाता है, ठीक है, बिग ओ। अब ध्यान से समझना, ये आपका एफ एन है, मतलब एक Function है, और ये क्या है, एक जी एन, एक दूसरा Function है, ठीक है। इसके साथ कोई कांस्टेंट मल्टीप्लाई हो रहा है सी, ठीक है, ध्यान से समझना इस चीज को, इसके साथ कोई कांस्टेंट मल्टीप्लाई हो रहा है सी, ठीक है। अब इसको अपर बाउंड क्यों बोला जाता है, क्योंकि ये वाला जो है ना, ये वाला, ठीक है, ये मैक्स टू मैक्स कहां तक जा सकता है, या इसके इक्वल या इससे नीचे, ठीक है। तो ये वाला जो जी एन होगा, जी एन ऑलवेज इसके क्या होगा, ऊपर होगा, तो इसलिए हम इसको क्या बोलते हैं, अपर बाउंड बोलते हैं, ठीक है। हमेशा जी एन क्या होगा, एक पर्टिकुलर पॉइंट के बाद जी एन जो है वो हमेशा एफ एन से ग्रेटर होगा, मतलब इससे ऊपर होगा, इसलिए हम इसे क्या बोलते हैं, अपर बाउंड बोलते हैं। It ensures that procedure won't exceed the specific time for any input, ठीक है। मतलब ये जो इनपुट है हमने डाल दिया, तो ये Function कभी भी इसको क्रॉस नहीं करेगा, ध्यान रखना। ये इसकी अपर लिमिट है, तो ये Function कभी भी इससे ऊपर नहीं जाएगा, मतलब जी एन से ऊपर नहीं जाएगा, ठीक है। तो इस कंडीशन में होता क्या है, मैं आपको एक बार सिनेरियो बता देता हूं, ठीक है।
देखो यहां पर फॉर्मल डेफिनेशन पढ़ते हैं। Let F N and G N be two positive function, दोनों क्या है, पॉजिटिव फंक्शंस है, ठीक है, positive function for natural numbers to positive real numbers, ठीक है। इसके बाद if there exist positive constant c and N O such that F N is less than or equal to C G N. अब देखो ये कंसेप्ट, ये लाइन मैं एक बार यहाँ लिख के दिखा देता हूँ, ठीक है, यहाँ साइड में लिख रहा हूं मैं, नीचे भी लिख सकता था, यहाँ लिख देता हूँ। सच that F N, ठीक है, is less than or equal to less than equal to C into G N, ठीक है, for all greater than equal to n। मतलब अब n कहां पर n not, ये भी बता देता हूं आपको। देखो यहां से एक लाइन ड्रॉ करी मैंने, ठीक है, यहां से मैंने एक लाइन ड्रॉ करी, ये लाइन जो है यहां पर n पे जहां पर काटेगी वहां पर होगा आपका n not, n not zero बोल लो यार, जीरो वैसे से बॉटम में होता है, ठीक है, बट मैं इसको n not यहां से कॉपी कर लेता हूँ, ज्यादा बढ़िया रहेगा, ठीक है। चलो n not, इस पॉइंट का नाम क्या है, n not है, ठीक है। अब इस डेफिनेशन को आप ध्यान से समझो कि अगर एफ एन जो है, ये देखो ये एफ एन है, हमेशा लेस देन और equal to C G N है, तो देखो सी जी एन के लेस देन और इक्वल टू है, सी जी एन दिख रहा है यहाँ पर, सी जी एन इससे ग्रेटर हमेशा, तो एफ एन के इससे लेस देन और इक्वल टू मतलब इससे छोटा होगा या इक्वल होगा, इक्वल कहां पर आ रहा है, एन जीरो पे, ठीक है। अब एन जीरो की जो वैल्यू होगी फॉर ऑल, ये भी लिख देते हैं, यहाँ पर लिखते हैं फॉर ऑल का सिंबल है, ठीक है, फॉर ऑल एन जीरो, जो एन जीरो है हमारे हमारा ये वाला जो एन जीरो है, ठीक है, ये जो होगा ये होगा लेस देन और इक्वल टू एन, ठीक है। मतलब जब एन की वैल्यू एन जीरो से ग्रेटर देन और इक्वल टू होगी, ठीक है, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, मैं दोनों की पोजीशन चेंज कर लेता हूं। देखो यहां पर जिस तरीके से यहां पर लिखा हुआ है ये मैं पढ़ के बता देता हूं। For all n is greater than और इक्वल टू एन जीरो, ठीक है, n जो है वो ग्रेटर देन इक्वल टू होगा एन जीरो का। अब देखो यहां पर एन जीरो है इधर इस पॉइंट पे, अब इस पॉइंट पर अगर एन जीरो है तो इससे आगे मतलब इस डायरेक्शन में n की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, एन जीरो से क्या होगी, ग्रेटर होगी, ठीक है। तो n जो है वो ग्रेटर देन इक्वल टू है एन जीरो के, ठीक है, सिंपल सी चीज है। तो इससे आगे जितनी भी n की वैल्यू होगी उसके लिए क्या होता है, सी जी एन जो है वो एफ एन से क्या होगा, ग्रेटर और इक्वल होगा। तो अगर ये दोनों सिनेरियो सेटिस्फाई होते हैं, ध्यान से समझना, यहां पर n की वैल्यू भी क्या है, n greater than equal to one, n की वैल्यू भी क्या होनी चाहिए, greater than equal to one होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपके ये तीन सिनेरियो सेटिस्फाई होते हैं, ध्यान से समझना, पहला सिनेरियो क्या है, F N is less than equal to C G N, दूसरा scenario N zero less than equal to n, या फिर आप बोल लो n is greater than equal to N zero, या फिर n जो है वो greater than equal to one है। ये तीनों सिनेरियो अगर सेटिस्फाइड होते हैं तो हम क्या कह सकते हैं, F N is big O of G N. तो हम क्या सिनेरियो से कंक्लूजन निकालते हैं, F N is big O of G N. ये ध्यान रखना, ठीक है। ये आपकी बिग ओ की डेफिनेशन है, ठीक है। डेफिनेशन क्या है बिग ओ की, कि अगर आपका, देखो ध्यान से समझ लो, ये ग्राफ के थ्रू समझो ज्यादा अच्छे से समझ आएगा, कि एफ एन जो है वो जी एन से लेस देन या फिर इक्वल टू है after a certain point N naught, ठीक है, after a certain point N naught, जिसमें जो एन की वैल्यू है वो ग्रेटर देन इक्वल टू होगी क्या, एन not के, मतलब एन not के बाद after certain period of N naught, उसके बाद जो वैल्यू होगी एन की वो क्या होगी, greater than equal to N naught होगी, ठीक है। अगर ये दोनों सिनेरियो सेटिस्फाई होते हैं और एन की value greater than equal to one होती है, तो हम ये कह सकते हैं कि एफ एन जो है वो जी एन का बिग ओ है। अगर जी एन का बिग ओ निकालेंगे तो वो एफ एन के इक्वल आएगा। ये आपकी बिग ओ की डेफिनेशन है, समझ गए। बेशक आप बुक में एक बार पढ़ लेना, तो कोई ग्राफ है, यहाँ पर ग्राफ में कितने अच्छे से लिखा है कि अगर आपका एफ एन जो है less than equal to C G N है, ठीक है, फॉर ऑल एन जो है greater than equal to N है, यही वाला केस, ठीक है, तो आपका क्या होगा, F N equal to big O of G N. ये देखो यहाँ लिखा हुआ है, थोड़ा कटा हुआ है, दिख नहीं रहा, बट ये सिनेरियो सेटिस्फाई होगा। तो ये हो गया आपका बिग ओ की डेफिनेशन, ठीक है। एडवांटेज क्या है, simplify algorithm analysis allowing us to ignore low order terms and constant. हम इसमें इग्नोर करते हैं low order terms and constants को, ठीक है। अब एग्जांपल वेरीफाइंग कॉम्प्लेक्सिटी, कॉम्प्लेक्सिटी कैसे वेरीफाई करते हैं, देखो एफ एन आपका ये ग्राफ है और जी एन क्या होगा, एन स्क्वायर, सिंपल, इसकी कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी, जी एन होगी, ओके। इसके बाद if f less than equals to six n square for all n greater than equals to one and then fn is equal to O big O of n square, समझ गए। तो वही चीज हमने यहाँ बताई गई है, ठीक है। तो ये भी पढ़ लेना, showing n cube not equal to O n square, मतलब अगर एन क्यूब है, दोनों की डिग्री क्या होगी, चेंज होगी, है ना। डिग्री चेंज होने की वजह से क्या होता है, देखो सिंपल सा एक चीज, इसको मैं एक क्वेश्चन के हिसाब से भी सॉल्व करके दिखाता हूँ ताकि आपको सिंपली समझ आ जाए, ठीक है। एफ एन और जी एन और सी कैसे निकालेंगे, सी कैसी एक बेसिकली कांस्टेंट है। अब सी का यूज क्या आता है मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ, ठीक है।
सपोज मैं यहाँ पर एक Function ले लेता हूँ एफ एन, ठीक है, ये एफ एन एक Function है, ठीक है, और एफ एन क्या है हमारा, सपोज ये है two n plus one, okay, two n plus one है, ठीक है। तो जी एन क्या होगा हमारा, अब देखो जी एन क्या होगा, हमने सिनेरियो पढ़ा था, जो हमारा जी एन होगा वो होगा एफ एन से ग्रेटर देन और इक्वल टू होना चाहिए, ठीक है, एफ एन से ग्रेटर देन और इक्वल टू होना चाहिए। अब देखो ऐसा कोई भी नंबर लिखो, कोई भी ऐसे डिजिट लिखो जो इस ऊपर वाली इक्वेशन से, मतलब इस इक्वेशन से उसका आंसर क्या है, ग्रेटर या फिर इक्वल है, ठीक है। सपोज मैं लिख देता हूं इधर, सपोज मैं लिख देता हूं फोर एन, ओके, क्या लिख दिया मैंने, फोर एन लिख दिया। अब देखो एग्जांपल समझते हैं, अगर मैं इस इक्वेशन में n की जगह पे वन पुट करता हूं तो क्या आंसर आता है, n की जगह पे वन पुट करने पे टू वन जा टू प्लस वन कितना बन जाएगा, थ्री बन जाएगा, ठीक है। यहां पर n की जगह पे भी वन पुट करते हैं तो क्या आंसर आ रहा है, यहां आ रहा है आपका फोर वन जा फोर। अब देखो अगर इस कंडीशन को देखा जाए तो जी एन क्या है, ग्रेटर देन एफ एन है, कंडीशन सेटिस्फाइड है। या फिर हम इसकी जगह क्या ले सकते हैं, जी एन। देखो जी एन मैंने फोर एन ले लिया, अब आप कहोगे फोर एन ही क्यों लिया, हम इधर टू एन भी ले सकते हैं, नहीं टू एन हम नहीं ले सकते। रीजन क्या है, टू एन हम इसलिए नहीं ले सकते क्योंकि इसका आंसर जो आएगा वो थ्री आएगा, ठीक है, और यहाँ पर वन लिखोगे तो क्या आएगा आंसर, टू आएगा, बट टू तो लेस देन होता है, तो कंडीशन तो सेटिस्फाई होगी नहीं। तो हम क्या कर सकते हैं, ध्यान से समझना, इसको हम या तो हम थ्री एन लेके देखते हैं, चलो थ्री एन लेके देख लेते हैं। वन रखने पे क्या आ रहा है, वन रखने पे इसका तो आंसर थ्री ही आएगा और इसका आंसर क्या आएगा, थ्री वन थ्री, है ना, मतलब ये इक्वल टू ये कंडीशन भी सेटिस्फाई हो रही है, ठीक है। तो आप कुछ भी ले सकते हो, इधर थ्री एन भी ले सकते हो, फोर एन भी, फाइव एन भी, सिक्स एन भी, कुछ भी ले सकते हो जो आपकी कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। तो हमेशा क्या बनेगा, ग्राफ इसका ऊपर की साइड बनेगा। तो सी यहां पर क्या होगा, देखो यहां पर सी होगा थ्री, क्या होगा सी थ्री, समझ गए। तो सी हो गया आपका थ्री और जी एन क्या हो गया, जी एन हो गया आपका एन, ठीक है। तो हम इस हिसाब से अगर बोलें कि नीचे वाले इक्वेशन को, मतलब इस वाले इक्वेशन को हम क्या लिख सकते हैं, हम ऐसे लिख सकते हैं थ्री इंटू एन, जिसको हम लिख देंगे three into G N, okay G एन, इधर इंटू का स्टार लगा देते हैं, ठीक है, यहाँ पर भी स्टार लगा देते हैं, वैसे जरूरत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ लिख देते हैं थ्री एन, ठीक है, three n equal to three into G n. तो जी एन की वैल्यू क्या होगी, यहाँ पर जी एन होगा आपका यही वाला एन। तो अगर आप इसकी कॉम्प्लेक्सिटी देखोगे बिग ओ तो, तो एन ही आएगी ना, तो इसलिए इसको निकाला जाता है, ठीक है। तो वो कोई बड़ी बात नहीं है, ऐसे ही आपको आ, इसको समझना है, समझने की कोशिश करना है। दो तीन बार आप रिवाइंड और फॉरवर्ड करके देखोगे आपको क्लियर हो जाएगा। अगर फिर भी क्लियर नहीं होता तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, मैं इस पर एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, ठीक है। दूसरा आता है बिग ओमेगा। तो देखो बिग ओमेगा को क्या बोलते हैं, इसको हम लोअर बाउंड भी बोलते हैं, ठीक है। ये क्या होता है देखो, इसको हम बोलते हैं अपर बाउंड, क्या बोलते हैं, अपर बाउंड। लेकिन जो थीटा होता है ओमेगा, सॉरी ओमेगा जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, लोअर बाउंड बोलते हैं। ये देखो क्या लिखा है इधर, लोअर बाउंड। इसकी भी कंडीशन सेम ऐसी ही है। देखो मैं आपको बताता हूँ इसका सिनेरियो क्या कहता है। इसका सिनेरियो कहता है बिग ओमेगा, जिसे हम ओमेगा नोटेशन भी बोलते हैं, describe the asymptotic lower bound of an algorithm's running time. ये क्या बताता है, लोअर बाउंड बताता है हमें, ठीक है। While big O notation as represent the upper bound, uh, omega uh, notation indicates the minimum time an algorithm taken, ठीक है। तो ये क्या बताता है, लोअर बाउंड बताता है। अब देखो इसका भी सिनेरियो ऐसा है, आप इस चीज को भी समझना ध्यान से, वही चीज है सेम, ठीक है। इसमें भी एक ग्राफ होता है, मैंने आपको बताया था ग्राफ में दो चीजें होती हैं। नीचे वाले एक्सिस पर हम क्या शो करते हैं, नंबर ऑफ इनपुट मतलब एन, ठीक है, और यहाँ पर हम क्या शो करते हैं, इस वाले पे हम शो करते हैं टाइम, ठीक है। अब एक चीज बताओ, हमें क्या सपना आ रहा है कि नीचे वाले पे आपका एन आएगा, ऊपर वाले पे टाइम आएगा, और एफ एन का जो ग्राफ होगा वो ऐसे ही जाएगा, ये ऊपर ही जाएगा। क्यों, हम रीजन बताओ क्यों करते हैं हम ऐसा। चलो एक एल्गोरिथम से एग्जांपल से समझते हैं, ध्यान से समझना इस चीज को, ठीक है। सपोज मेरे पास एक प्रोग्राम है, एक एल्गोरिथम है जो क्या करता है, किसी भी नंबर का स्क्वायर निकालता है, क्लियर, किसी भी नंबर का स्क्वायर निकालता है, उसे हम बोलते हैं एफ एन, ठीक है। मैं इधर एग्जांपल लिख देता हूं एफ एन, एफ एन, ठीक है, एफ एन वो Function है, ठीक है। अब एक चीज बताओ, जैसे जैसे मैं इनपुट को बढ़ाता जाऊंगा, सपोज पहले मैंने इनपुट वन रखा, वन का स्क्वायर क्या आया, यहां पर आया वन, टू का स्क्वायर कितना आया, टाइम लिया उसने थोड़ा सा ज्यादा, ठीक है, क्योंकि ज्यादा नंबर का अगर हम स्क्वायर निकालेंगे तो प्रोसेसिंग ज्यादा लगती है, है ना, थोड़ा सा ज्यादा टाइम। तीसरा और बढ़ाया, नंबर और बड़ी डिजिट बनी और थोड़ा सा ज्यादा टाइम। तो जैसे जैसे हम इनपुट बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे टाइम बढ़ता जाएगा, समझ गए। तो इसलिए इसका ग्राफ हमेशा ऊपर की तरफ जाता है, ठीक है। अब लोअर बाउंड क्या कहता है, लोअर बाउंड में हमारे पास एक लोअर लिमिट होती है। क्या होती है, एक लोअर लिमिट। मैं यहां से इसको टच कर देता हूं और यहां से मैं इसको दूसरे लाइन को ले आता हूं, ठीक है। ये हो गया आपका सी जी एन, C into G into N, ठीक है। अब इस कंडीशन में ध्यान से समझना, ये जो सी जी एन हमें दिया हुआ है, ठीक है, इस कंडीशन में जो सी जी एन है वो एफ एन के क्या है, नीचे की साइड है, इसलिए इसे क्या बोला जाता है, लोअर बाउंड बोला जाता है। पहली कंडीशन समझना, अपर बाउंड का मतलब ऊपर, लोअर बाउंड का मतलब नीचे, ठीक है। अब इसकी कंडीशन हमें क्या कह, कही जाती है, तो कंडीशन को ध्यान से समझते हैं। अगर आपका एफ एन जो है, मतलब एफ एन जो आपका Function है, is greater than equals to C into G N, C into G N के क्या है, ग्रेटर देन और इक्वल्स टू है फॉर ऑल, फॉर ऑल का सिंबल है नहीं इसमें, मैं वी डाल देता हूं, आप समझ जाना, ठीक है, फॉर ऑल, ठीक है, n is greater than equals to n naught. N naught मैंने बताया था ना ऊपर, यहां से कॉपी करा था हमने, एन not कहाँ है ये रहा। तो कीबोर्ड से ना थोड़ा सा टाइप करने में प्रॉब्लम होती है, तो और कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ डाल देते हैं, ठीक है। अब ध्यान से समझना इस डेफिनेशन को, ठीक है। यदि आपका एफ एन जो Function है वो सी एन से ग्रेटर देन और इक्वल्स टू है, देखो यहां पर सी एन नीचे जा रहा है, सी जी एन, ठीक है, और एफ एन क्या जा रहा है, इसके ऊपर जा रहा है। जब भी F N function greater than equals to क्या हो, सी इंटू जी एन, मतलब सी आपका कांस्टेंट है कोई भी और जी एन आपका Function है, ठीक है, इससे ग्रेटर देन जा रहा है आफ्टर अ सर्टेन पॉइंट। देखो यहां पर भी एक पॉइंट है इधर, इसे हम क्या बोलते हैं पता ही है आपको, क्या बोलते हैं हम, एन नोट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एन not, यही आपका एन not है, ठीक है, इसे बोलते हैं हम एन not. जब एन not की वैल्यू जो है वो क्या हो, less than equals to N हो, तो मतलब एन की वैल्यू क्या होगी, greater than equals to N naught. तो ये देखो अब यहाँ पर एन not के बाद, मतलब यहाँ पर एन की वैल्यू क्या होगी, हमेशा ज्यादा होगी एन not से, और यहाँ पर क्या होगी, इस पॉइंट पर बराबर होगी, तो एन not की वैल्यू क्या है, लेस देन और इक्वल्स टू, देखो मैं इधर लिख देता हूँ कंडीशन, ज्यादा अच्छे से क्लियर आ जाएगी। इस वाली डायरेक्शन में हमेशा जो एन not की वैल्यू होगी, ठीक है, हमेशा उससे एन की वैल्यू जो होगी वो बड़ी होगी, तो n greater than equals to N naught, ठीक है, तो एन की वैल्यू क्या होगी, greater than equals to N naught, समझ गए, ठीक है। तो इस कंडीशन में क्या बताते हैं हमें कि अगर F N greater than equals to C into G N है, मतलब एफ एन का Function ये है वो सी जी एन के क्या जा रहा है, ऊपर जा रहा है, मतलब उससे ग्रेटर और इक्वल होगा, इस पॉइंट पे इक्वल होगा, तो हम ये कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं हम, हम ये कह सकते हैं कि एफ एन, तो हम क्या कह सकते हैं, देखो डेफिनेशन बता रहा है हमें, F N is equal to omega of G N, यहां से कॉपी कर लेते हैं, ओमेगा ऑफ जी एन, ठीक है। देखो अब दोबारा पढ़ते हैं इसकी definition, formal definition. If there exist constant c, एक कांस्टेंट सी एग्जिस्ट करता है, and n naught such that, n naught exist करता है सच that, constant c और एन not exist करता है such that F N is greater than और equal to c into G N. तो एफ एन जो है वो ग्रेटर देन है किससे, सी इंटू जी एन के। देखो ग्रेटर मतलब इसके ऊपर जा रहा है, है ना, greater than equal to C N for all n is greater than equal to n naught, मतलब n की वैल्यू जो होगी, n की वैल्यू जो होगी वो n not से क्या होगी, ग्रेटर देन और इक्वल टू, मतलब देखो उससे बड़ी या फिर इसके इक्वल यहां पर आएगी, है ना। Is then we can say F N is omega of G N. तो हम क्या कह सकते हैं, एफ एन जो है ओमेगा है जी एन का, सिंपल सा लॉजिक, ठीक है। इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंट हमने कर ली, एग्जांपल्स आप पढ़ लेना। इसके बाद थर्ड पे आते हैं हम थीटा पे, ठीक है। थीटा नोटेशन हमें क्या बताता है, थीटा नोटेशन समझते हैं, जिसे हम बोलते हैं टाइट बाउंड, ठीक है। थीटा नोटेशन देखो हमने अपर भी पढ़ लिया, लोअर पढ़ लिया। अपर में क्या होता है, जीएन वाली लाइन एफएन के ऊपर होती है, लोअर में जीएन वाली लाइन उसके नीचे होती है एफएन के, ठीक है। अब थीटा में क्या होता है, देखो थीटा का सिनेरियो थोड़ा सा डिफरेंट है, ये एक तरीके से समझ लो दोनों का कॉम्बिनेशन है, ठीक है। ये हो गया एक्स एक्सिस और ये हो गया आपका वाई एक्सिस, ठीक है। यहां पर हम क्या प्रेजेंट करते हैं, यहां पर हम लिखते हैं एन मतलब नंबर ऑफ इनपुट, और यहां पर हम क्या रिप्रेजेंट करेंगे दूसरी जगह पे, टाइम, बताइए आपको, ठीक है। अब हम बनाते हैं एक Function, बड़ा जबरदस्त Function जो हम बनाते हैं नॉर्मली। सबसे पहला हमारा Function क्या होता है, एफ एन होता है, ये हो गया हमारा एफ एन, ठीक है। इसके बाद यहां पर आपके दो Function और होते हैं, एक होता है आपका ये वाला Function और एक ये वाला Function, ठीक है। तो अब तीनों के नाम लिख देता हूं मैं यहां पर आपको ताकि अच्छे से क्लियर हो जाए। ये हो गया, पहले हम बनाते हैं एफ एन, ठीक है।
ये हो गया आपका एफ एन, ये हो गया C two into G N, ठीक है, और नीचे वाला हो जाएगा C one into G N, C one into G N, ठीक है। अब इधर ध्यान से समझना कि थीटा रिप्रेजेंटेशन जिसे हम टाइट बाउंड भी बोलते हैं, टाइट बाउंड का मतलब समझ लो, जैसे हमने पढ़ा था अपर बाउंड में ऊपर होता है, लोअर बाउंड में नीचे होता है, ठीक है, जी एन, और टाइट बाउंड में ऊपर और नीचे दोनों तरफ होता है, ठीक है। अब इसको ध्यान से समझना कैसे करता है, इसकी सिनेरियो कैसी कंडीशन क्या है, पर ये समझ लेते हैं, ठीक है। इसकी ये सिंपल सी कंडीशन है, मैं इसको कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ इधर, ठीक है। ये टेक्स्ट यहाँ इसको पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। अब ध्यान से समझना, ये कंडीशन हमें ये बताती है कि सी वन सी टू आपके कोई भी दो कांस्टेंट है, क्या है, कोई भी दो कांस्टेंट, ठीक है। जो एफ एन की वैल्यू है, एफ एन की वैल्यू जो है वो क्या है, सी वन से तो बड़ी है। देखो सी वन से एफ एन की लाइन क्या जा रही है, ऊपर जा रही है, और सी टू से लेस देन इक्वल्स टू है, सी टू से क्या है, लेस देन और इक्वल्स टू, तो सी टू से क्या है, ये नीचे है और या तो इसके बराबर है। After a certain point, after a certain point, मैंने बताया था ना एक सर्टेन पॉइंट होता है इधर एन not, वही हमारा फेवरेट वाला पॉइंट जिसे हम बोलते हैं N naught. After certain point N naught, N naught के बाद मतलब एन not से क्या होगी, एन की वैल्यू हमेशा एन not से बड़ी या उसके इक्वल होगी, ठीक है, क्योंकि राइट साइड डायरेक्शन में जा रहे हैं। अगर ये सारी कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाती हैं तो हम क्या कह सकते हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि F N is theta of G N. ये मैं लिख देता हूं इधर, ठीक है। Then we can say that F N is equal to theta of G N. ये हम कंडीशन बोल सकते हैं कि एफ एन जो है वो इक्वल होगा थीटा ऑफ जी एन के। तो सिंपल सा लॉजिक है, ग्राफ समझ आ गया है, कोई दिक्कत परेशानी हो आप कमेंट कर सकते हो, ठीक है। ये हमने कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद हमारे कुछ थ्योरम्स हैं, ठीक है, जो हम बाद में पढ़ेंगे, ठीक है। वैसे तो आप पढ़ सकते हो, आपकी बुक में अवेलेबल होंगी थ्योरम्स जो है वो आप पढ़ सकते हो। तो हमने तीनों नोटेशंस के बारे में पढ़ लिया है। तो हमारी वीडियो यहीं पर खत्म होती है। अगर आपको और वीडियोस चाहिए, ठीक है, तो कमेंट करिए, शेयर करिए, वैसे तो मैं बनाऊंगा ही, आप शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए हमारे यूट्यूब चैनल को, ताकि हमें और मोटिवेशन मिले और हम नए नए सब्जेक्ट की वीडियो लाएं। कोशिश करेंगे डिस्क्रीट मैथमेटिक्स का भी कुछ लेकर आए, ये हमारी कोशिश रहेगी, ठीक है। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye, tata.